मुझे बहुत अच्छी तरह से याद नहीं है और मैंने उसे ढूँढने की कोशिश की पर मुझे मिला नहीं। मैंने अप्रॉक्सीमेटली शायद एक डेकेड अगो कहीं पर पढ़ा था या कहीं पर I think read it somewhere. एक जर्मन आर्टिस्ट थे या फिर I don't know, मतलब एक इंडिविजुअल थे जिन्होंने एक ऐसी डिस्क्रिप्शन दी थी कि जब उन्होंने नटराज की ये जो स्कल्पचर है, नटराज की स्कल्पचर के जब सामने वो खड़े हुए, जब उन्होंने देखा तो he was brought down to tears, उनकी आँखों से आँसू निकल गए when he was looking at the Nataraj. उन्होंने उस समय ऐसा कुछ फील किया इंटरनली कि he was so trembling with fear. उनकी एक एक जो पोर है स्किन का, उसमें ऐसा डिवाइन फियर था, ऐसा फियर जो कि हम कभी जब डिविनिटी के सामने आकर करते हैं, that kind of rapture, जो इल्यूमिनेशन काइंड ऑफ एक्सपीरियंस होता है, some kind of a mix mystical experience, वो उसको डिस्क्राइब करने की कोशिश कर रहे थे। जब उन्होंने नटराज के सामने, नटराज के सामने वो खड़े थे, जब वो इस नटराज की मूर्ति को देखते हैं। Now art, कला जो होती है अलग-अलग प्रकार से पाई जाती है, कभी पेंटिंग्स में, स्कल्पचर्स में, आर्किटेक्चर में, मूवीज में, म्यूजिक में, और उसके अंदर ऐसी कैपेसिटी होती है कि हमको इस प्रकार से मूव कर सके। You know, it changes us a while. आप गाने सुनते हैं तो उनसे कभी-कभी आँसू निकल आते हैं, कभी-कभी मूवी देखकर खुशी उठ जाती है, मूवी में कोई बहुत अच्छा सीन है तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं, राइट? आर्ट का ऐसा इफेक्ट आता है। और जो ग्रेट आर्ट, जो अनइक्विवोकली जो ग्रेट आर्ट होती है, वो ह्यूमैनिटी को कहीं पे इंटरनली, कहीं प्राइमल तरीके से बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट करती है। यही ऐसा ही कोई एक्सपीरियंस, कोई न्यूमिनस, कोई मिस्टिकल एक्सपीरियंस, अ, उस इंडिविजुअल को नटराज की मूर्ति देखकर हुआ। अब नटराज जो है वो कई 800 हज़ार सालों से पहले इंडियन आर्टिस्ट के द्वारा क्रिएट किया गया था, which is a visual image of the Shiva, the god का डांस करते हुए का ये एक फिगर है, एक, अ, स्कल्पचर है, एक चित्र है। And it is one of the most popular, uh, cultural heritage of India which has been exported to the world. इसको कहीं पर भी पहचाना जा सकता है। इंडीड आप जो ये फोटो देख रहे हैं ये सर्न इंस्टीट्यूट, जो कि वर्ल्ड का सबसे प्रीमियर साइंटिफिक इंस्टीट्यूट है, उसके बाहर लगी हुई है, जो कि इंडियन गवर्नमेंट ने उनको गिफ्ट की थी। अब हमारे समय में आप सोचिए कि हजार साल पहले ये जो शिवा की जो मूर्ति है, जिसके बड़े सारे से मीनिंग है, इसका पूरा का पूरा एनालिसिस है कि वो किस हाथ से क्या कर रहे हैं, एक पैर जमीन पर है, दूसरा पैर उठा हुआ है, चारों तरफ ये आग की लपटें लग रही हैं। All of these have certain metaphorical meaning. अब आज के प्रेजेंट डे में हमारे जो फिजिस्ट हैं, फिजिसिस्ट्स होते हैं, साइंटिस्ट होते हैं, रिसर्चर्स होते हैं, वो अपने, अ, मॉडर्न टेक्नोलॉजी की सबसे ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी को यूज़ कर कर जो एटम्स की रियलिटी है उसको ढूँढने की कोशिश करते हैं। अब जो ये शिवा का जो डांस है इसको कॉस्मिक डांस कहा जाता है। It's the dance of the creation and the destruction at the same time.
इंडियन गवर्नमेंट का नटराज की मूर्ति को सर्न को गिफ्ट करना और उनके वहाँ पर बाहर दरवाजे पर लगाना एक प्रकार का मिलन है मॉडर्न साइंस का और एंशिएंट मिथोलॉजी का, एंशिएंट रिलीजियस आर्ट का। Art pervades our life in every sense. CERN is, which is an institute जो कि क्वांटम फील्ड थ्योरी में वर्क करता है, यानी कि जो हमारे एटम्स, जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स, पार्टिकल्स है, उनका बिहेवियर कैसे होता है उसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। उसके बीस, उसके, उसकी बेसिक रियलिटी की कहाँ है, ये जो हमारे, अ, अ, जो मटेरियल है हमारे चारों तरफ, इसमें मास कहाँ से आता है, इसमें एनर्जी कहाँ से आती है, that kind of जो सीक्रेट्स ऑफ द यूनिवर्स है उनको ढूँढने की कोशिश करते हैं हमारे physicist at the CERN. The idea is that कि the dance of this creation and destruction which is the very existence of the matter. Matter कहीं हम इंट्यूटिवली कभी-कभी हमें सोचेंगे तो जो बहुत छोटे सब एटॉमिक पार्टिकल्स है, कभी-कभी ऐसा लगता है कि शायद वो एक ही पल में, एक ही समय में क्रिएट भी हो रहे हैं, डिस्ट्रक्ट भी हो रहे हैं। This whole idea about the creation. अब मॉडर्न फिजिक्स ने एटलीस्ट रिवील किया हुआ इन सर्टेन सेंस, जैसे आपने कभी सुना भी होगा फिजिक्स की क्लास में कि जो लाइट होता है, जो फोटोन होते हैं या जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं, they can behave as a wave and as a particle at the same time, at any given point of time वो दोनों तरीके से बिहेव कर सकते हैं, at wave also as like, uh, क्या नाम है, at, uh, material also, which is what, uh, exactly the idea जो कि हमारी मिथोलॉजी में होता है, kind of an energy dance, एक प्रोसेस जो कि क्रिएशन और डिस्ट्रक्शन, वेव और मैटर के बीच में चेंज कर रहा है बार बार। मॉडर्न फिजिसिस्ट के लिए शिवा का जो डांस है is basically the dance of that sub atomic matter, which is the basis of all natural existence. The art has that kind of meaning. I am Amit Varidhi Kilor and this is the art and culture series of the Study IQ. Art and culture हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम आर्ट एंड कल्चर का जो सिलेबस है हमारे हर एग्जाम में पूछा जाता है, यूपीएससी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर हम देखेंगे पुराने साल के पेपर्स को एनाल-, एनालाइज करेंगे जहाँ पे आर्ट एंड कल्चर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो कुछ हमारे पास ऐसा ट्रेंड एग्जिस्ट करता है। अप्रॉक्सीमेटली मोर और लेस कहीं ना कहीं पे अगर हम देखें मिनिमम छः से करीब, अराउंड एंड अराउंड सिक्स, कभी ज़्यादा भी आते हैं, आठ भी आ सकता है, दस भी आ सकता है, एंड लाइक यूपीएससी इज कभी कभी वो तीन या चार भी पूछ लेते हैं, बट आठ से छः से आठ आर्ट एंड कल्चर के Prelims में क्वेश्चन ऑलमोस्ट हर साल पूछे जाते हैं। अब Prelims में जो आर्ट एंड कल्चर है वो हमेशा एसोसिएटेड होता है एंशिएंट इंडिया से, ancient India and medieval India से। मॉडर्न इंडिया का जो इतिहास है वो आर्ट एंड कल्चर से थोड़ा सा कंप्लीटली सेपरेट है, राइट। हमारे पास 1850 के बाद कंप्लीट रिटर्न रिकॉर्ड्स एग्जिस्ट करते हैं, तो वहां पर आर्ट एंड कल्चर को कंप्लीटली सेपरेटली स्टडी किया जा सकता है। लेकिन एंशिएंट इंडिया और मेडिवल इंडिया में आर्ट एंड कल्चर के जो भी क्वेश्चन है वो मोर और लेस एक दूसरे से अलाइंड है, एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं कि जब आप एंशिएंट इंडिया पढ़ेंगे तो आपकी बेसिकली तैयारी आर्ट एंड कल्चर की भी होगी।
Now before we begin the lecture, हम एक बार देख लेते हैं कि आर्ट एंड कल्चर से कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। We'll discuss all the last 10 years prelims years questions of art and culture. अभी के लिए हम 3 या 4 क्वेश्चंस को देखकर एक बार अंडरस्टैंड करते हैं कि what exactly the competitive exams seeks from you. तो ये जो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस है, अब हम एक इस, अ, क्वेश्चन को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं। 2020 में ये Prelims का क्वेश्चन पूछा गया था आर्ट एंड कल्चर से एसोसिएटेड कि with the reference to the cultural history of India, परिव्रजक का मीनिंग क्या है, what is the definition of the परिव्रजक। क्या एक रिनंसिएंट और जो वॉन्डरर होते हैं उनको परिव्रजक कहा जाता है। श्रमण, priest with a high status, it's just a meaning, meaning of the word पूछा गया है। एंशिएंट हिस्ट्री में अगर आप पढ़ेंगे तो ये तीनों के तीनों वर्ड्स आते हैं। उपासक, ले फॉलोअर ऑफ बुद्धिज्म। अब इसका जो आंसर है बेसिकली फर्स्ट और थ्री करेक्ट है, और श्रमण जो है वो प्रीस्ट विद हाई स्टेटस नहीं होता है। श्रमण भी एक रिनंसिएंट या वॉन्डरर होता है जो कि जीवन, अ, की मोहमाया को त्याग चुका है और भगवान के, अ, दर्शन में लग गया है। तो यहाँ पर इस प्रकार से हम जब हिस्ट्री पढ़ेंगे, आर्ट एंड कल्चर पढ़ने की कोशिश करेंगे, तो जो भी एंशिएंट इंडिया में आर्ट एंड कल्चर से एसोसिएटेड जो स्पेसिफिक वर्ड्स होते हैं उनका मीनिंग क्या होता है, we need to understand it. अच्छा, उसके बाद एक और क्वेश्चन देखते हैं आर्ट एंड कल्चर का। कंसीडर द फॉलोइंग, और तीन स्टेटमेंट्स दी हुई हैं। Deification of the Buddha, deification का मतलब कि बुद्ध को मूर्ति की तरह पूजना, ठीक है। दो तरीके होते हैं कि हम बुद्ध को सिंबल्स की तरह पूज सकते हैं और बुद्ध को मूर्ति की तरह भी पूज सकते हैं। तो डीफिकेशन ऑफ बुद्ध एक कैरेक्टरिस्टिक है। दूसरा, treading the path of the Bodhisattva. Buddhism की जो मिथोलॉजी होती है उसमें बोधिसत्व का ये वर्ड है, काफी बार आता है। बोधिसत्व वो पुराने जन्म थे जो बुद्ध लेते हैं बुद्ध के फाइनल जन्म तक पहुंचने के लिए। अब बोधिसत्व के पाथ को ट्रेड करना एक कैरेक्टरिस्टिक्स है। And image worship and the ritual, यानी कि बुद्ध को मूर्ति की तरह पूजना। अब ये जो तीनों के तीनों कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, इन तीनों में से महायान बुद्धिज्म का कैरेक्टरिस्टिक्स कौन सा है? हर एक रिलीजन, हर एक धर्म अलग-अलग भागों में, अलग-अलग सेक्ट में बट जाता है आफ्टर वाइल। तो जैसे बुद्धिज्म के जो सबसे मेजर सेक्ट है, एक हीनयान बुद्धिज्म है और एक महायान बुद्धिज्म है। अब जब ये सेक्ट बढ़ते हैं तो इनके बीच में कुछ सेंट्रल प्रिंसिपल डिफरेंसेस होते हैं। तो जैसे कि महायान बुद्ध वो बुद्धिस्ट होते हैं जो कि बुद्ध की मूर्ति, अ, ह्यूमन फॉर्म में पूजा करते हैं, और हीनयान बुद्ध वो बुद्ध होते हैं, वो बुद्धिस्ट होते हैं जो कि बुद्ध को, अ, ह्यूमन फॉर्म में वर्शिप नहीं करते, सिंबल फॉर्म में वर्शिप करते हैं, लोटस वर्शिप करेंगे या बुद्ध के पैरों की वंदना करेंगे। ये डिफरेंस अगर आप देखें तो जैसे इस्लाम और हिंदुइज्म में डिफरेंस है। अब इस्लाम के अंदर जो भगवान है उसको चित्रित नहीं किया जाता है, उसकी ह्यूमन फॉर्म नहीं दी जाती है, उसको फॉर्मलेस माना जाता है। इंडीड वो इतना रिजिड है कि ह्यूमन फॉर्म, अ, में, अ, भगवान को डिपिक्ट, डिपिक्ट करना, अल्लाह को डिपिक्ट करना एक ब्लास्फेमी मानी जाती है। अ, ऑन द कॉन्ट्रेरी जो हिंदुइज्म है वहां पे ह्यूमन को, अ, गॉड को एंथ्रोमॉर्फाइज यानी कि ह्यूमन टाइप की फॉर्म में, अगर आप देखेंगे हमारे भगवान जो हैं जितने भी हम जिनको पूजते हैं उनकी फॉर्म ह्यूमन बॉडी की तरह दिखाई जाती है, उनको डीफाई किया जाता है, उनको ह्यूमन इमेज उसकी वर्शिप की जाती है। तो यही डिफरेंस जो दो धर्मों में है, इस्लाम और, अ, हिंदुइज्म में, उसी तरीके का धर्म, उसी तरीके का डिफरेंस है महायान और हीनयान बुद्धिज्म में।
अब यहाँ का आंसर अभी हम देखते हैं तो इसका आंसर है बेसिकली वन टू एंड थ्री। ये जो तीनों के तीनों फीचर्स हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ये महायान बुद्धिस्ट के होते हैं। वो डीफाई करते हैं बुद्ध को, बुद्ध को भगवान मानते हैं। बुद्ध, बुद्ध खुद को भगवान नहीं मानते, बुद्ध कहते हैं कि मैं भगवान नहीं हूं। और हीनयान का भी मानना है कि बुद्ध भगवान नहीं थे। इमेज वर्शिप करते हैं, बुद्ध की मूर्ति बनाते हैं। ये सारा का सारा इस प्रकार से, जैसे कि हमारा अब जैसे बुद्धिज्म से एसोसिएटेड जो क्वेश्चन है that belongs to like approximately 2600 years ago, वो 2600 साल पहले का क्वेश्चन है। हमारी आर्ट और कल्चर का महत्वपूर्ण पार्ट है इंडियन सब कॉन्टिनेंट का, बुद्धिज्म और जैनिज्म। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, ये भी बुद्ध के ऊपर है। बुद्धिज्म, जैनिज्म पर और सूफी भक्ति मूवमेंट पर, इन पर बहुत क्वेश्चन आते हैं जहां पे रिलीजन और कल्चर का एक मिक्स होता है। देखिए, with reference to the Indian history, which among is following is a future Buddha. Buddha के जो मिथोलॉजी है उसके अंदर लिखा गया है कि एक बुद्ध को दोबारा आना है, there is a future Buddha. अभी तक के जितने बुद्ध आ चुके हैं उन सब की जो डिपिक्शन है वो बुद्ध की लिटरेचर में है, बुद्धिस्ट लिटरेचर में है, परंतु एक और उसके अंदर कॉन्सेप्ट है कि there is one Buddha जो कि अभी आने बाकी हैं, he will come to save the world from the sins. जैसे भगवान बार बार अवतार लेते हैं हिंदुइज्म में पाप का संहार करने के लिए, ऐसा ही कुछ सिमिलर कॉन्सेप्ट बुद्धिज्म के अंदर है। तो उसका नाम क्या है, उस बुद्ध को, उस बुद्ध का जो नाम है वो पहले से ही बता दिया गया है मिथोलॉजी में, व्हाट इज दैट. उस बुद्ध का नाम है मैत्रेय। ये सब अवलोकितेश्वरा, लोकेश्वरा, पद्मपणि, ये सब के सब बोधिसत्व हैं। और मैत्रेय एक ऐसा कॉन्सेप्ट एग्जिस्ट करता है बुद्धिस्ट मिथोलॉजी में कि आने वाले समय में बुद्ध वापस जन्म लेंगे और उनका नाम होगा Maitreya, to save the world. Again art and culture का हमारा ये पार्ट है, ऐसे Prelims में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। Will come to one more. अब सारे ही बुद्धिस्ट के क्वेश्चन आ गए आज। पेंटिंग ऑफ बोधिसत्व पद्मपणि, आप जो ये फोटो देख रहे हैं, इस फोटो का, इस, इस पेंटिंग का नाम है पद्मपणि। अब जो ये पद्मपणि है ये बहुत ही फेमस और इलस्ट्रेटेड पेंटिंग है। ये बेसिकली कौन सी जगह पर पाई जाती है? क्या ये अजंता केव्स में मिलती है, बादामी केव्स में, बाघ केव्स में, एलोरा केव्स में? ये आपको क्वेश्चन पूछा गया। मतलब when you are reading the art and culture, क्योंकि वो इतनी इंपॉर्टेंट होती है, हमें ये पता होना चाहिए कि कौन सा स्कल्पचर, कौन सी पेंटिंग किस जियोग्राफिकल लोकेशन में सिचुएटेड है, कहां से मिली है। इसका आंसर है अजंता। अजंता में, अजंता जो केव्स है वहां पर ये बोधिसत्व पद्म पेंट, पद्मपणि की पेंटिंग है। ठीक है, तो this is to give you an idea कि किस प्रकार से Prelims में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब देखो एक और क्वेश्चन काफी अच्छा है, with reference to the art and the archaeological history of India, और फिर एक लाइन से चार चीजें दी हुई हैं और वो पूछ रहे हैं कि इनमें सबसे पहले कौन बना था। बेसिकली अलग-अलग प्रकार के स्कल्पचर्स हैं, Lingaraja temple, rock cut elephant at Dhauli, rock cut monuments at Mahabalipuram, Varaha image at the Udayagiri. तो इनकी क्रोनोलॉजी, किस टाइम में कौन सा बना हुआ है, और वो पूछ रहे हैं कि इसमें सबसे पहले कौन सा बना हुआ है। अच्छा, ये जो क्वेश्चन था इसको अगर आप उस साल पेपर दे रहे थे, शायद 2017 का है Prelims का, तो बहुत अगर आपने NCERT की किताब पढ़ी थी तो बहुत आसानी से पढ़ सकते थे। ये चारों के चारों जो इस समय इसके अंदर पूछे गए हैं, जो ये स्कल्पचर्स और टेम्पल्स दिए गए हैं, ये हमारी Indian NCERT, art and culture की जो NCERT है उसके अंदर चारों दिए गए हैं। और चैप्टर थर्ड में rock cut elephant at Dhauli का ये जो फोटो है ये दिया हुआ है। क्रोनोलॉजिकली स्पीकिंग इन चारों में ये सबसे पहले बना था, अशोका के समय में बना हुआ है, ठीक है। और उसके बाद आगे आप देखेंगे चैप्टर वाइज पता चल जाएगा, याद करेगा कि बाद में फिर किस तरीके से और आगे कौन महाबलीपुरम वराह इमेज। बहुत आसानी से जिसने सिर्फ NCERT की फोटो बदल के देखी थी वो बस क्रोनोलॉजिकली उसी से अंदाजा लगा सकता था इस क्वेश्चन का। अच्छा, अप्रॉक्सीमेटली 6 से 8 क्वेश्चन आर्ट एंड कल्चर से आते हैं, और अगर आप इसको एंशिएंट इंडिया के साथ कंबाइन कर दोगे तो अप्रॉक्सीमेटली टेन से दस से बारह क्वेश्चन, और इन दोनों को हमेशा कॉन्सोनेंस में पढ़ने का फायदा रहेगा। 10 से 12 क्वेश्चंस जो कि हैं आर्ट एंड कल्चर और एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री के UPSC Prelims में पूछे जाते हैं। इसके साथ साथ UPSC Mains के जीएस स्टडी पेपर, जीएस वन के पेपर में अब 30 से 40 नंबर पेपर 1 के जो सबसे पहले, जो सबसे फर्स्ट टॉपिक है हमारे सिलेबस का वो art and culture of ancient India से एसोसिएटेड है, और उसमें से डिपेंडिंग ऑन द ईयर कभी 3 क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं, कभी 4 क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं। तो 30 से 40 नंबर का जो हमारा जीएस पेपर 1 है उसको आर्ट एंड कल्चर से आते हैं। Mains में again it is the extension of the prelims question, but इसी प्रकार के क्वेश्चन कि भाई जो रॉक कट आर्किटेक्चर है represents one of the most important sources of our knowledge of early Indian art and history. अब देखिए यह है rock cut elephant at Dhauli. इस क्वेश्चन में हमें आइडेंटिफाई करना था अर्लीस्ट कौन सा है, एंड अर्लीस्ट यही वाला है। और यहां पर ये पूछ रहे हैं कि जो रॉक कट आर्किटेक्चर है वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है अर्ली Indian Art का और हिस्ट्री का। I think ये दोनों सेम ईयर तो नहीं पूछे गए हैं, I think I I doubt it, but यहाँ पर आपको कहीं ना कहीं पे इसी रॉक कट एलिफेंट धौली का एग्जाम्पल लेकर एक्सप्लेन करना था कि कैसे आर्ट एंड कल्चर के जो अर्ली रॉक आर्किटेक्चर है वो हमें इंफॉर्मेशन देते हैं। चलिए बात करेंगे, Pala period is the most significant phases in the history of the Buddhism in India. Buddha के बहुत सारे प्री के क्वेश्चन हैं, Mains के क्वेश्चन हैं। आई थिंक बुद्धिज्म को तो रट लेना चाहिए। चलिए, Indian philosophy and tradition plays a significant role in conceiving and shaping the monuments and their art in India. Art और जो मॉन्यूमेंट है वो हमेशा at least even now actually not at least हमेशा से रिलीजन के साथ काफी एसोसिएटेड रहा है। हाँ, अभी थोड़ा सा सेपरेट है since the renaissance industrial revolution के साथ, और जो सेक्युलरिज्म, जो डेमोक्रेटिक जो आइडियल्स हैं उसकी वजह से आर्ट सेक्युलर भी हो गई है। But before fifteenth century art was very intimately related to the religion and the traditions and the philosophies of that time. चलिए, Persian literary sources of medieval India reflect the spirit of the age. अब ये मेडिवल इंडिया से स्पेसिफिकली क्वेश्चन पूछा गया है। Art and culture is not only located in ancient India, medieval India और मॉडर्न इंडिया की भी आर्ट एंड कल्चर से क्वेश्चन आते हैं। How do you justify the view that level of excellence of the Gupta numismatic art? Numismatic का मतलब होता है कॉइन मेकिंग आर्ट, ठीक है। तो गुप्ता के जो कॉइन है ये उनके बारे में क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि उस समय के कॉइन्स बहुत फेमस हैं, गुप्ता, गुप्ता एज के जो कॉइन्स हैं। गुप्ता की जो एज थी उसको इंडिया की golden age of art and culture कहा जाता है। This was the golden age of art and culture. तो वहां पर जो कॉइन मेकिंग जो एबिलिटी थी that is, that is very much studied in the books, यही इन्होंने सवाल पूछ लिया था। Gandhara sculpture owed as much to Romans as to Greeks. इस क्वेश्चन को आप सुनेंगे तो आप एक बात समझ जाएंगे, चाहे आपको आता है या आता नहीं आता, कि जो गांधार स्कल्पचर की जो आर्ट है उसमें रोमन्स का भी इंपैक्ट है और ग्रीक्स का भी इंपैक्ट है। दो, अगर इस क्वेश्चन की लैंग्वेज को पढ़ो आप समझोगे कि there is a possibility कि ग्रीक्स का ज्यादा है, बट क्वेश्चन पूछना चाहता है कि देखो ग्रीक्स का तो है गांधार के ऊपर, बट रोमन्स का भी बहुत ज्यादा है, तो जरा उसके बारे में बताइए। ये आर्ट एंड कल्चर का मेंस का क्वेश्चन है। बुद्धिस्ट स्तूप आर्ट जो है जिसमें फोक मोटिव और नैरेटिव है, expounds Buddhist ideal but not at all noticeable in later time. तो जैसे अगर हम आर्ट को पढ़ते हैं, आर्ट को हम, हम हमेशा एवोल्यूशन की तरह पढ़ते हैं, एवोल्यूशनरी तरीके से देखते हैं, तो हम देखेंगे कि अशोक के समय में जो स्तूप बने हैं, स्तूपा बने हैं, उसमें बुद्धिस्ट फोक मोटिव और नैरेटिव को वहां पे उनकी दीवारों पर बनाया गया है। लेकिन हम जब बाद के स्तूपा देखते हैं तो वो नोटिसेबल नहीं है। बाद के जो स्तूपा है उसमें बुद्धिस्ट मोटिव्स थोड़े से मिसिंग है। इसका क्या रीजन है? इस सिंपल हम अर्ली एंशिएंट इंडिया की हिस्ट्री की किताब पढ़ रहे होंगे तो हमें बहुत आसानी से पता चल जाएगा। अच्छा, discuss the Tandav dance as recorded in the earlier Indian inscription. अभी अभी जैसे हमने नटराज के बारे में बात की, तांडव डांस जो होता है, भगवान शिव का जो डांस होता है, उसके बारे में जो इंडियन इंस्क्रिप्शन में डिस्कशन दिया हुआ है, एंड यहाँ पे आपको नटराज के बारे में भी मेंशन करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा मार्क्स भी लेंगे। Chola architecture represents a high watermark in the evolution of the temple architecture. बहुत temple architecture is such an important topic. अभी देखो इन क्वेश्चन से when you read these questions, pre और मेंस के दोनों के क्वेश्चंस पढ़कर आप almost the most important topics निकाल सकते हो। Buddhism, stupa art, Gandhara art, temple architecture, ये क्वेश्चंस रेगुलरली पूछे जाते हैं दोनों मेंस और Prelims में। अगर आर्ट एंड कल्चर में सिर्फ इन पांच क्वेश्चन, पांच टॉपिक्स पर भी फोकस कर दोगे तो संभावना है कि 50% of the art and culture question solve हो जाएंगे। ये हमारा पर्पस है आर्ट एंड कल्चर को एग्जाम्स के, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से करने के लिए। हमारा एजेंडा मैं बता देता हूं आपको कि क्या रहेगा। दीज आर दी बुक्स जो कि आपको आर्ट एंड कल्चर के लिए पढ़नी पड़ती हैं। आपका जो फोकस होना चाहिए कम से कम ये इलेवेंथ क्लास की NCERT and introduction to Indian art and an introduction to Indian art part 2 of the class twelfth NCERT, ये दोनों को बहुत अच्छी तरह से जरूर है पढ़ना, क्योंकि इनसे यूपीएससी डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछती है। ठीक है, उसके बाद हम यूज करेंगे Nitin Singhania की जो आर्ट एंड कल्चर की किताब है, जो सिविल सर्विसेज और दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए यूज होती है। इट्स ए वेरी कॉम्प्रिहेंसिव, जिसमें आर्ट एंड कल्चर को सिंपलिस्टिक तरीके से बताया गया है। कई जगहों पर इसमें से कुछ पार्ट मिसिंग है, लेकिन once you do this book very well तो उसके बाद उसमें जो गैप्स हैं वो आसानी से कहीं से भी एक्सटर्नल सोर्सेज से फिल किए जा सकते हैं। Through this art and culture series of study I Q we will try to ensure कि हम इन तीनों की तीनों बुक को कंप्लीट कर सकें। हमारा बेस और जो हम स्ट्रक्चर फॉलो करेंगे वो Nitin Singhania की किताब से किताब से करेंगे, लेकिन इंडियन इंट्रोडक्शन जो ये NCERTs है इन दोनों के कंटेंट को मैं लेक्चर्स के अंदर इंक्लूड करूंगा ताकि आपको कभी भी आपको बाहर नहीं जाना पड़ेगा बेसिकली। ठीक है, जरूरी नहीं है यही तरीका है, there are some other ways, आप दूसरी रेफरेंस बुक्स भी यूज कर सकते हैं। Through this series we will be actually taking the Nitin Singhania in principle, इसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए हम बिगिन करते हैं Nitin Singhania को एक बार देख के कि Nitin Singhania का, अ, फंक्शन कैसे करता है। Nitin Singhania में जो सेक्शन है आप जब खोलेंगे तो सबसे पहले सेक्शन ए है विजुअल आर्ट्स का। विजुअल आर्ट्स का मतलब होता है कि जिसको हम देखते हैं, यू नो, जैसे कि आर्किटेक्चर है, किसी बिल्डिंग को देखना पड़ता है, पेंटिंग है उसको देखकर, अ, हम अप्रिशिएट करते हैं, those are called as the visual art. तो सबसे पहले आर्किटेक्चर, स्कल्पचर, पेंटिंग्स, ये तीनों की तीनों को कहते हैं विजुअल आर्ट। फिर इसके अंदर एक चैप्टर है इंडियन हैंडीक्राफ्ट्स का और UNESCO list of world heritage sites India के अंदर है, क्योंकि आर्ट एंड कल्चर से एसोसिएटेड Current Affairs जो होंगे वो जनरली ऐसे ही होंगे कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स कौन सी होती हैं, इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज क्या होता है। अभी अभी रिसेंटली यूनेस्को ने दुर्गा पूजा, बंगाल की दुर्गा पूजा को इंटेंजिबल कल्चर का दर्जा दिया है, राइट। तो इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज किस प्रकार से होती है। Then there are performing arts in the section B. Performing arts का मतलब where the humans perform a particular art. देखो बिल्डिंग जैसे ताजमहल है उसको एक बार बना के छोड़ दीजिए, आप उसको देखेंगे, उसकी ब्यूटी को अप्रिशिएट करेंगे। बट भरतनाट्यम जो है, अब भरतनाट्यम जिसने सिक्सटीन सेंचुरी में किया था वो तो आप नहीं देख सकते, तो भरतनाट्यम को आपके सामने कोई आर्टिस्ट परफॉर्म करता है, the art is performed in front of you. तो उसके अंदर म्यूजिक है सबसे पहले, डांस है, थिएटर है और मार्शल आर्ट्स है। ये चार स्पेसिफिकली मेजर परफॉर्मिंग आर्ट्स है, इनको हम section B of the, uh, Nitin Singhania में पढ़ेंगे। And then the UNESCO's list of the intangible cultural heritage. Intangible का मतलब होता है जिसको ऑब्जेक्टिवली एक जगह पर प्लेस नहीं किया जा सकता। बिल्डिंग जो होती है वो टेंजिबल होती है, पेंटिंग्स जो होती है वो टेंजिबल होती है। देयर इज वन पेंटिंग, अब मोनालिसा की एक पेंटिंग है वो ऑब्जेक्टिवली हमें पता है एक है और कहां एग्जिस्ट करती है। वेयर is भरतनाट्यम या Durga Puja are the cultural heritage of the India and world, but उनको ऐसे टेंजिबली नहीं कहीं पर प्लेस किया जा सकता है, हेंस that.
इसके बाद एक, अ, section C of the Nitin Singhania, जिसमें कल्चर ऑफ इंडिया है, लैंग्वेजेस, रिलीजन, अलग से चैप्टर है बुद्धिज्म और जैनिज्म पे, क्योंकि Nitin Singhania को भी पता था कि ये चैप्टर कितना इंपॉर्टेंट है। बुद्धिज्म के ऊपर आपने अभी भी देखा है कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं। लिटरेचर, द फिलोसफी के हमारे जो स्कूल हैं, fair of festivals and the award and honours जो कि प्रेजेंट डे में हम आर्ट एंड कल्चर से एसोसिएटेड देते हैं, and coins in ancient and the medieval India. यहाँ पर वो गुप्ता आर्ट का जो न्यूमिस्मेटिक्स वाला क्वेश्चन था वो यहाँ से सॉल्व होगा। इसमें दो अपेंडिक्स भी हैं जिसमें भक्ति और सूफी मूवमेंट मेडिवल इंडिया के अंदर से अगर सिर्फ एक टॉपिक करना चाहो, हाइपोथेटिकली स्पीकिंग, वैसे तो पूरा करने की कोशिश कीजिए, सिर्फ एक टॉपिक करना हो, चूज करना हो कि बस एक ही करेंगे, तो ये भक्ति और सूफी movement is the topic which you should definitely do, क्योंकि इससे पिछले 10 सालों में एटलीस्ट नौ, 8 से 9 क्वेश्चन आए हैं related to bhakti and Sufi movement, यानी कि ऑलमोस्ट हर साल आता ही आता है, एक आधे साल कभी कभी मिस हो जाता है। That is how important this topic is. ठीक है, सो ये हमारा, अ, Nitin Singhania का एजेंडा रहेगा इन सारी चीज़ों को कवर करना इस, इस Lecture Series के द्वारा। इसी तरीके से हमारी जो ये आर्ट, Indian Art की दो NCERT है, इनको भी कवर किया जाएगा। दो अगर आप देखोगे they are primarily the same thing, सिर्फ ये चैप्टर है प्री हिस्टोरिक रॉक पेंटिंग्स का जो कि Nitin Singhania के अंदर नहीं है। ठीक है, तो इसको हम NCERT के द्वारा कवर करेंगे। बाकी इंडस वैली, मौर्यन पीरियड के आर्ट, पोस्ट मौर्यन आर्ट और architecture, mural tradition, temple architecture and sculpture, probably the most important chapter of Indian art and, uh, as far as the exams are concerned, Indian bronze sculpture और इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर, ये हमारी 11th क्लास की NCERT है। ओके, इसके अंदर से, uh, और ये थोड़ी ज़्यादा comprehensive है 12वीं से। 12th वाली में देखोगे तो सिर्फ पेंटिंग्स है, Rajasthani painting, miniature painting, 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 ये सारी मॉडर्न Indian Art जिसमें सिर्फ पेंटिंग्स के बारे में डिस्कस है। 12th की में सिर्फ पेंटिंग्स है, बट हाँ इंपॉर्टेंट है क्योंकि पेंटिंग से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। But 11th is much more dense and gives you a wide discussion about the art and culture. ये हमारे टॉपिक्स हैं जिनको हम आर्ट एंड कल्चर के अंदर इस सीरीज के द्वारा करने की कोशिश करेंगे। I think we are good to go now, right? देखिए, let's come on the first chapter of the art and culture of Nitin Singhania, जिसका टाइटल है Indian architecture, sculpture and pottery. Indian architecture, sculpture and pottery, यानी कि स्टार्टिंग से जहां से हम इंडियन आर्किटेक्चर पढ़ते हैं, अलग-अलग एजेस के आर्किटेक्चर को, जैसे पहले इंडस वैली सिविलाइजेशन का आर्किटेक्चर पढ़ेंगे, उसके बाद फिर हम मौर्यन आर्किटेक्चर को पढ़ेंगे, फिर गुप्ता आर्किटेक्चर को, इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर को, इस तरीके से क्रोनोलॉजिकली सारा, and similarly to the sculpture and to the जो भी वहां पर पॉटरी उसके साथ साथ होती है। तो यहाँ पे हड़प्पन आर्ट एंड आर्किटेक्चर, ये है आज का हमारा topic. Okay, we'll take one lecture for the next would be for the Mauryan, next would be and so on, इस प्रकार से। तो आज का हमारा जो उद्देश्य है हड़प्पन आर्ट एंड आर्किटेक्चर के बारे में पढ़ेंगे। जो इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में हमने सुना है, हम जानते हैं, this is what our intention related to their art. आज से 3500 से 5000 साल पहले एक बहुत अमेजिंग सिविलाइजेशन एग्जिस्ट करती थी इस इंडियन सब कॉन्टिनेंट पर जहां पर इस समय हम रहते हैं। उस 5000 साल पहले वो क्या आर्ट करते थे, वो क्या आर्किटेक्चर करते थे, कैसे स्कल्पचर बनाते थे, कैसे अपनी सिटीज को प्लान करते थे। That is what our purpose of discussion of the day is. ठीक है, अब देखो, we will be immediately jumping to the topics, लेकिन उससे पहले एक बात समझना जरूरी है कि आपको हमें हिस्ट्री की क्रोनोलॉजी पता होना चाहिए। ठीक है, जो होमोसेपियंस हैं अप्रॉक्सीमेटली वन मिलियन से five hundred thousand years ago अर्थ पर हम प्रेजेंट फॉर्म में आ जाते हैं। जैसे हम दिखते हैं आज से एक डेढ़ लाख साल पहले वाले लोग उसी प्रकार से दिखते थे। जब होमोसेपियंस स्टार्ट करते हैं तो हमारे पास टेक्नोलॉजी तो थी नहीं, नॉलेज और uh, क्या कहते हैं उतनी डेवलप नहीं थी, तो हम टूल्स यूज करते थे स्टोन के। ह्यूमन हिस्ट्री में जब तक ह्यूमंस स्टोन के टूल्स यूज करता है उस एज को कहा जाता है स्टोन एज, क्योंकि स्टोन यूज करते थे, seems like a logical thing. ठीक है, उसके बाद हम मेटल यूज करने लग गए और उस एज को कहते हैं ब्रॉन्ज एज। स्टोन के बाद जब मेटल यूज करने लगे, इस पहला जो मेटल यूज किया गया ब्रॉन्ज यूज किया गया, ब्रॉन्ज के एज, और उस ब्रॉन्ज के बाद जो हम यूज करने लगे आयरन एज। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट एवोल्यूशनरी स्टेप्स हैं इंडियन सॉरी ह्यूमन सोसाइटी की एवोल्यूशन में। ठीक है, अब जो स्टोन एज है इसमें पेलियोलिथिक, मीजोलिथिक और नियोलिथिक। लिथिक का मतलब होता है स्टोन, यानी कि जहां पर भी लिथिक लगे तो आपको ये याद रखना है कि स्टोन को यूज किया जा रहा है। उस कल्चर और उस सिविलाइजेशन और उस सोसाइटी की जो सबसे मेजर टेक्नोलॉजिकल टूल्स हैं, they are based on stones. ये मतलब होता है इसका पेलियोलिथिक, मीजोलिथिक और नियोलिथिक का। अब हमें अब पेलियोलिथिक के हमारे पास कोई बहुत ज्यादा आर्ट एंड कल्चर एग्जिस्ट नहीं करते हैं, राइट। कोई वो पैंतालीस हजार साल पहले, डेढ़ लाख साल पहले की पुरानी एजेस हैं, तो उनके इवेंट्स, उनकी art and culture more और लेस नॉन एग्जिस्टेंट है, तो हमें वो पढ़ना भी नहीं है। ठीक है, पेलियोलिथिक से मीजोलिथिक का मतलब होता है, पेलियोलिथिक का मतलब है कि जब हम बिल्कुल स्टार्ट कर रहे हैं तो जो स्टोन टूल्स हैं वो थोड़े से क्रूड हैं, जैसा भी हमें नेचर में मिलता था उसको उठा लेते थे, मोटे होते थे अच्छी तरह से। मीजोलिथिक का मतलब होता है जब हमें ह्यूमंस को स्टोन्स को तराशना आ गया, हम उसको और थोड़े फाइन छोटे बनाने लग गए, उसको और पर्पस हमें उसका और समझ में आ गया, जिसको लेट स्टोन एज कहा जाता है। अब जो ये पेलियोलिथिक यानी अपर यानी पैंतालीस हजार से लेकर दस हजार साल तक का जो समय है, आज से पैंतालीस हजार साल पहले, दस हजार साल पहले जाएंगे तो पहली बार केव आर्ट एग्जिस्ट करना स्टार्ट करती है। केव आर्ट का मतलब यह है कि जो पेलियोलिथिक, जो आप अब हम अगर यहाँ पर हम चैप्टर देखें प्री हिस्टोरिक रॉक पेंटिंग्स, तो ये जो एग्जिस्ट करती है ये इस पेलियोलिथिक और मीजोलिथिक एज के अंदर एग्जिस्ट करना स्टार्ट करती है। उस समय ह्यूमंस केव्स में रहा करते थे और when they were in the caves they drew some pictures, some figures on the cave and some of them have survived, जिसको हम केव आर्ट कहते हैं, which gives us information about this civilization. ठीक है, ये हमारे डिस्कशन का पर्पस नहीं है यहाँ पे। उसके बाद हमारी, जब हम स्टोन्स को फाइन कर लेते हैं, उसके बाद हमारी एक और लास्ट डेवलपमेंटल स्टेज आती है जिसको कहते हैं नियोलिथिक। ये, ये इन ह्यूमन सोसाइटियल एवोल्यूशन की सबसे इंपॉर्टेंट स्टेज है। क्यों? क्योंकि नियोलिथिक का मतलब होता है एग्रीकल्चर की डेवलपमेंट। यहाँ पर हम एग्रीकल्चर को डिस्कवर कर लेते हैं, इन्वेंट कर लेते हैं। अप्रॉक्सीमेटली इसका समय माना जाएगा दस हज़ार बीसी ईयर्स, यानी आज से बारह हज़ार साल पहले all over the world humans figured out कि हम एग्रीकल्चर कर सकते हैं, कृषि कर सकते हैं। और जैसे ही एग्रीकल्चर करेंगे तो सबसे इंपॉर्टेंट बात ये होगी कि हमें एक सेटल्ड लाइफ जीनी पड़ेगी। उससे पहले हम वॉन्डरर्स हैं, नोमैड्स हैं, हंटरर्स हैं, गैदरर्स हैं, एक जगह पर रुक कर नहीं रहते। जहाँ पर फूड खत्म हो जाता है we move to other part, पानी खत्म हो जाता है तो हम कहीं और चले जाते हैं। लेकिन नियोलिथिक एज, यानी आज से दस हज़ार बारह हज़ार साल पहले ह्यूमंस ने यह आइडेंटिफाई किया कि हम जो ये पेड़ हैं, जो ये पौधे हैं, इनको डोमेस्टिकेट कर सकते हैं और अपनी मर्जी से उगा सकते हैं। We can domesticate animals like sheep, goat, इनको कर, ये यूज किए जा सकते हैं। और that actually is the beginning of the modern civilization. Neolithic age का मतलब है beginning of the modern civilization. यहाँ पे हमें कृषि करने आ गई। बट लिथिक है, लिथिक का मतलब है कि टूल्स हमारे पास अभी भी स्टोन्स के हैं, यानी कि जो हल यूज करते हैं हम या फील्ड्स को क्लियर करने के लिए जो भी टूल्स यूज करते हैं वो पत्थर के बने हुए हैं अभी भी, ठीक है। अच्छा, अब ये दस हज़ार साल से कम से कम तीन चार हज़ार साल लगते हैं जब ह्यूमैनिटी नियोलिथिक एज के अंदर रहती है। पूरे के पूरे जितने भी ह्यूमंस हैं वो सिर्फ पत्थरों के टूल्स को यूज कर रहे हैं। असली जो डेवलपमेंट है, असली जो पावर है ह्यूमंस के पास आती है जब हमें मेटल यूज करना आ जाता है, and that is when we enter the bronze age. अब जो हमारे टूल्स हैं, वो हमारे जो हथियार हैं, वेपन्स हैं, वो वेपन जो हैं वो मेटल के बनने लग गए हैं, ब्रॉन्ज के। हमें एबिलिटी आ जाती है, हमारी टेक्नोलॉजी इतनी डेवलप हो जाती है कि हम कॉपर को स्मेल्ट कर लेते हैं और उसको टिन के साथ मिलाकर एक अलॉय बना लेते हैं, ब्रॉन्ज, जो कि थोड़ा ज़्यादा स्ट्रांग होता है स्टोन से, मच मोर मोर ड्यूरेबल होता है स्टोन से। This is called as bronze age. इसके बीच में एक ट्रांजिशनल कल्चर्स होती हैं। अब एक दिन अचानक से तो रैंडमली चीज़ें नहीं बदलती है ना, तो एक चालकोलिथिक एज का मतलब यह है, चालको का मतलब कॉपर, लिथिक का मतलब पत्थर। एक ऐसा समय जहां पे कॉपर और पत्थर दोनों के दोनों इकट्ठे यूज हो रहे हैं, ठीक है। अच्छा, ब्रॉन्ज एज स्पेसिफिकली क्यों इंपॉर्टेंट है ये वर्ड? नियोलिथिक एज जब तक रहती है, अगर इससे पुरानी ब्रॉन्ज एज से जितनी भी पुरानी एज है, तब तक पूरी वर्ल्ड में, पूरी ह्यूमैनिटी की सोसाइटी में कोई भी सिटी, अर्बन सिटी नहीं एग्जिस्ट करती। हमारी जो मॉडर्न सिविलाइजेशन है उसका बेस, उसका सेंटर पॉइंट है सिटीज, शहर एग्जिस्ट, शहर है हमारी मॉडर्न सिविलाइजेशन के नोड्स, ठीक है। वो पहली बार ह्यूमैनिटी एक अर्बन लाइफस्टाइल में एंटर करती है ब्रॉन्ज एज के अंदर, क्योंकि हमारे पास मेटल थी तो हमारे पास कैपेसिटी थी लार्जर नंबर ऑफ सोसाइटी को मैनेज करने की। This is that's why the bronze age is important. Bronze age जब भी सुनो तो तुम्हारे दिमाग में आना चाहिए कि that was the first time जब ह्यूमंस शहरों में रहने लग गए थे, अर्बन लाइफस्टाइल उन्होंने रहना स्टार्ट कर दिया था। और उसके बाद आयरन एज के बाद तो आयरन एज के समय तो एम्पायर एग्जिस्ट करने लग गए थे, ठीक है। That is the whole idea of this chronology. अब ये लॉजिकली फ्लो किया था हमारे पास, जैसे कि हम नियोलिथिक में हैं तो एग्रीकल्चर बनाते हैं, एग्रीकल्चर के साथ साथ हम जो मिट्टी होते हैं मिट्टी के घड़े बनाना स्टार्ट कर देते हैं। फिर हमारे पास पॉटरी किल्न्स आ जाते हैं, जो मिट्टी के भट्टे होते हैं जहाँ पे मिट्टी को गर्म कर कर भून कर थोड़े मोर ड्यूरेबल चीज़ें बनाए जाते हैं। अब देखिए लॉजिक समझने की कोशिश कीजिए कि जो पॉटरी किल्न्स हैं, जो मिट्टी के भट्टे होते हैं, उनके अंदर जो टेम्परेचर है 400 से 700 डिग्री का होता है, जो कि सिर्फ मिट्टी को भुना सकता था पहले तीन चार हज़ार साल। जब वो टेक्नोलॉजी और ज़्यादा डेवलप हुई, we were able to create temperature of 1000 to 1100 degrees in those pottery kilns, क्योंकि कॉपर का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो होता है 1000 डिग्री सेल्सियस के करीब। तो जब हमारे पास टेक्नोलॉजी आ गई, जब हमारे पास इतनी एबिलिटी आ गई कि हम 1000 डिग्री का टेम्परेचर क्रिएट कर सकते थे उन मिट्टी के भट्टों में, तो हम कॉपर को स्मेल्ट करने लगे। और अभी भी आयरन हमारे पास नहीं आया, अभी भी आयरन को आने में एक हज़ार दो हज़ार साल और लगते हैं। क्यों? क्योंकि आयरन का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो है 1500 डिग्री सेल्सियस के पास। This is the reason why we while the history of the society follows this purpose. अगर आयरन का मेल्टिंग पॉइंट 800 होता तो ब्रॉन्ज एज से पहले आयरन एज आती, इस प्रकार से। So this is the reason why Neolithic, bronze और आयरन एज एग्जिस्ट करती है। चलिए, नियोलिथिक आज का हमारा टॉपिक नहीं है, बस ये समझ लीजिए कि अप्रॉक्सीमेटली दस हजार साल पहले बीसी, टेन थाउजेंड बीसी आगे क्लाइमेटिक कंडीशंस जो थी वो आज की थी। यानी कि अगर आज आप दस हज़ार साल पहले चले जाएंगे तो आपको कोई खास डिफरेंस नहीं मिलेगा आज की और उनकी उस समय के क्लाइमेट में। You will be more और less comfortable with the climate. यहाँ पर कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट इवेंट हुए थे जिन्होंने सोसाइटी को एडवांस करने में सबसे ज़्यादा मदद की है। बेसिकली ह्यूमंस को लार्ज नंबर ऑफ एनिमल्स और प्लांट्स को डोमेस्टिकेट करना आ गया। यानी जैसे ही हम उसको डोमेस्टिकेट करते हैं तो हमें फूड के लिए इनसिक्योर नहीं रहना पड़ता है, हमारे पास पूरे साल का फूड तीन महीने के अंदर अंदर इकट्ठा हो जाता है। And that is how the beginning of the society and civilization happens. ऐसा माना जाता है वेस्ट एशिया, यानी जो प्रेजेंट डे ईरान है, प्रेजेंट डे जो पाकिस्तान का जो वेस्टर्न एरिया है, यहाँ पर अप्रॉक्सीमेटली 9000 साल पहले यानी कि 7000 बीसी में वीट और बार्ले को डोमेस्टिकेट किया गया था। So this is a question, ancient India का क्वेश्चन है, इसको याद रखिए कि वीट और बार्ले पहले कहां पर उगाए गए हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, वेस्ट एशिया के अंदर 9000 साल पहले 7000 बीसी के अंदर। उसी के साथ साथ राइस, अब राइस का जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में फर्स्ट एविडेंस है कि पहली बार कहां पर राइस उगाया गया है, वो है बेलान वैली में। साथ ही उगे हैं सारे के सारे वीट बार्ली। तो वीट बार्ली का जो एविडेंस आता है वो हमारे पास है वेस्ट एशिया से, whereas rice is found in the Indian subcontinent Belan valley. 9000 साल पहले हमें राइस को उगाना आ गया था बेलान वैली के थ्रू। बेलान वैली कहां पर है जरा इसको एक बार आइडेंटिफाई कीजिए मैप में टू अंडरस्टैंड कि कहां पे इंडिया में सबसे पहले चावल उगाया गया था। अब ये 9 से 10 हजार साल पहले की जो बात है, उस समय जो भी हमें एविडेंस मिलता है आर्कियोलॉजिकल, उसको कहा जाता है नियोलिथिक साइट। ये इस बात का एविडेंस है कि यहां से सिविलाइजेशंस की बिगिनिंग हुई है, मॉडर्न सिविलाइजेशंस की जो बिगिनिंग्स है, ये सारी की सारी जो साइट्स है, मेहरगढ़, क्वेटा, किलेगोल मोहम्मद, कालीगाय, गुल्फ करोल, ये सारी की सारी वो साइट्स हैं जहां से एविडेंस मिले हैं कि यहां पर सेटल्ड लाइफ स्टार्ट हो चुकी थी अप्रॉक्सीमेटली 9 से 12 हजार साल पहले के करीब। हमें इसके बारे में नहीं पढ़ना है, बस इसको एक बात जरूर ध्यान रखना, ये वर्ड मेहरगढ़, ये मेहरगढ़ की जो साइट है ये काफी इंपॉर्टेंट नियोलिथिक साइट है, ठीक है। आप जिस देश में रहते हो, इन ह्यूज प्रोबेबिलिटीज आज से 10 से 12 हजार साल पहले ये वो जगह थी जहां पे इंसानों ने सेटल्ड लाइफ का बिगिनिंग किया था। Mehrgarh might be the beginning of the Indian civilization 10,000 12,000 years ago. तो ये इंपॉर्टेंट है। मोर इंपॉर्टेंटली ये प्रीकर्सर है Indian Indian Indus valley civilization का, तो इसलिए ये इसको जरा ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट, ठीक है। एंशिएंट इंडिया में ये पढ़ना पड़ता है तो इसको ध्यान भी रख लीजिएगा। तो जो ये नियोलिथिक सेटलमेंट्स हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट्स में, सबसे पहले वेस्ट ऑफ इंडस में डेवलप हुई है। ये जो मेहरगढ़ वाला एरिया है ये पश्चिम में है इंडस रिवर के। Here Mehrgarh the Neolithic culture begins, ठीक। नियोलिथिक का जब भी वर्ड सुनो, नियोलिथिक का मतलब है कि पहली बार सेटल्ड लाइफ स्टार्ट हो रही है, सरल बात है। और उसके बाद फिर तो एक बार अगर कोई चीज आ जाती है, अगर एक बार मोबाइल आ गया तो भी 10-15 सालों में पूरे के पूरे विश्व में फैल जाता है। उस समय स्प्रेड का जो समय था वो 500 हज़ार साल लगा करते थे, but within thousand years all over India Neolithic culture यानी कि सेटल्ड लाइफ एग्जिस्ट करना स्टार्ट हो गई थी। वीट बार्ले जो थे उनको कल्टीवेट करना स्टार्ट कर दिया था। कैटल, शीप और गोट इनको डोमेस्टिकेट कर लिया गया था। Okay, this is important, evolution में जानने के लिए इंपॉर्टेंट है। देखो कैटल, शीप और गोट स्पेसिफिकली बोला गया है, क्यों? क्योंकि काउ का नहीं है अभी तक, वी हमें नहीं पता कि नियोलिथिक जो कल्चर्स हैं उनके पास काउ हुआ करती थी या नहीं। हॉर्स का भी नहीं है। हॉर्स ह्यूमन हिस्ट्री की बहुत इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है। तो ये जो शब्द है, अब जब आपसे पूछा जाए, you should know this and should be able to tell in the prelims question, आपको पता होना चाहिए।
कैटल, शीप और गोट, ये तीनों तो, तो थी नियोलिथिक के पास, काउ नहीं थी, हॉर्स नहीं था। ये जान के मिस नहीं किया गया, ये आपको वैसे नहीं लिखा गया है, इम्प्रॉम्प्टू नहीं है ये वाली बात, ठीक है। और ये बेलान वैली, इसको इंपॉर्टेंट याद रखिए कि बेलान वैली में चावल उगने लग रहा है और मेहरगढ़ के अंदर पहली फर्स्ट इंडियन सब कॉन्टिनेंट की नियोलिथिक स्टेटमेंट्स एग्जिस्ट करती हैं और उसके बाद सारे के सारे इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अंदर ये फैल जाती हैं। फिर चालकोलिथिक एक ट्रांजिशनल फेस है, ठीक है, तीन चार हजार साल में नियोलिथिक चारों तरफ भेजती है और उसके बाद फिर एक चालकोलिथिक जहां पे कॉपर का यूज हो रहा है पर उस लेवल की अर्बनाइजेशन तक नहीं पहुंचता है जहां से हिस्ट्री बिगिन होती है। History begins with the history of the city. जब तक सिटीज एग्जिस्ट नहीं करती है उससे पुरानी चीजों को हम प्री हिस्ट्री कहते हैं। क्या रीजन है उसका मैं अभी बताता हूं। उन सबको चालकोलिथिक कल्चर कहा जाता है, ठीक है। बहुत सारी हैं बट ये हमारे पर्पस की नहीं है। जब ये चालकोलिथिक के बाद नियो, फिर चालको और उसके बाद आ जाती है finally the Harappan civilization which is also called is the bronze age, क्योंकि ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट की, इंडीड वर्ल्ड की one of that oldest civilization है जो कि सिटीज में रहती थी, जो कि अर्बन है, ठीक है। अब एक regular question Indus valley civilization को अंडरस्टैंड करने से पहले देखते हैं कि ये कहाँ थी, कहाँ कहाँ पर बसा करती थी, ठीक है। तो अगर आप मैप देखोगे किसी एंशिएंट इंडिया की किताब में, आर्ट एंड कल्चर की किताब में, तो ये इसका पूरा का पूरा इतनी दूर तक, this is what the Indus valley civilization. उस समय अगर ये एक कंट्री होती, नेशन बनाती चार पांच हजार साल पहले, तो ऐसा इस कंट्री का शेप होता। ऐसा हमने कैसे पता लगाया कि जो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस है यहाँ पे साइटें मिली है, हमने 1400 से भी अधिक आईवीसी इंडस वैली सिविलाइजेशंस की साइट्स को खोज निकाला है and this is basically the expanse of it. अब देखो इसके अंदर एक क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है ये कि इसका एक्सटेंट है वो कहां कहां पर है, जिसको आपको याद रखना पड़ेगा कि जो सबसे लेफ्ट में, सबसे वेस्ट में, सबसे पश्चिम में है, उसका नाम है सुतका गेंदौर, बलूचिस्तान के अंदर। Sutkagen Dor is the western most site of the Indus valley civilization. अगर ये विजिबल नहीं होगा शायद स्क्रीन के ऊपर, I will share this map in the Telegram channel, ठीक है। उसके बाद अगर हम यहां पर देखें ईस्ट में आलमगीरपुर, उत्तर प्रदेश में है। आलमगीरपुर वो जगह है जहां पर एक इंडस वैली सिविलाइजेशन की साइट मिली है और उसके ईस्ट में अभी तक नहीं है। तो फाइनली जो सबसे ज्यादा एक्सपेंस है वो ये है। उसके बाद अगर हम साउथ में देखें तो ये दायमाबाद है, महाराष्ट्र के अंदर है। This is the southern most site of the Indus valley civilization. और ये मांडा है which is the northern north most, सबसे उत्तरी भाग है इंडस वैली सिविलाइजेशन का। तो ये एक्सपेंस, ये चारों के चारों जो साइट्स हैं ये आपको पता होनी चाहिए। कम से कम नहीं तो 1600 किलोमीटर ईस्ट से वेस्ट, यहाँ से लेके यहाँ तक 1600 किलोमीटर का है और ऊपर से नॉर्थ से लेके साउथ तक 1400 kilometre. This was the wide expanse of the Indus valley civilization. Indus valley civilization, Harappan civilization, Harappa and Mohenjodaro civilization, Indus Saraswati civilization और सरस्वती सिविलाइजेशन, ये सारे के सारे सिनोनिम हैं एक ही चीज के।
ये जो है अप्रॉक्सीमेटली आज जैसे कि हम 2021 में हैं, तो ये 2500 से 1500 बीसी तक एग्जिस्ट करती थी, यानी कि आज से 3500 से 4500 साल पहले एग्जिस्ट किया करती थी। दो ये मैच्योर फेज है, लास्ट फेज है, इसको अगर हम पूरा का पूरा, अ, जब और ज़्यादा डिटेल में हिस्ट्री बुक्स में पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं पे इसको 3500 से 1500 बीसी के करीब माना जाता है। डेढ़ दो तीन हज़ार साल तक ये सिविलाइजेशन यहाँ पर रही थी। उसके बाद when the Vedic civilization begins, तो इसके सारे के सारे ये काइंड ऑफ पैरिश हो जाती है, जिसके बारे में थियरीज हैं जो कि एंशिएंट इंडिया हिस्ट्री में पढ़नी है। बट ये बात ध्यान रखिएगा कि ये इंडस वैली सिविलाइजेशन है और इसके आर्ट और कल्चर और आर्किटेक्चर के बारे में हम जानना चाहते हैं। 1400 से भी अधिक सेटलमेंट्स हैं जो कि आर्कियोलॉजिस्ट ने, अ, फाइंड की हैं इस सिविलाइजेशन की। बहुत सारे मैक्सिमम अराउंड हज़ार, डेढ़ हज़ार, हज़ार के करीब छोटे छोटे दस दस हेक्टेयर के विलेजेस फाइंड किए हैं। कुछ लार्जर टाउन है, कुछ छोटी सिटीज़ हैं। इनमें जो सबसे बड़ी, इसको हड़प्पा एंड मोहनजोदारो सिविलाइजेशन इसलिए कहा जाता है कि जो मोहनजोदारो की जो साइट है इस समय ये प्रेजेंट डे पाकिस्तान में है, 250 से, से भी अधिक हेक्टेयर्स की है। अच्छा, हड़प्पन सिविलाइजेशन इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि 1920, 21, 22 के अंदर जब इसकी एक्सकवेशन हुई थी तो हड़प्पा वाज दी साइट जहां पे सबसे पहली बार फर्स्ट टाइम इस सिविलाइजेशन को फाइंड किया गया था आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा। 150 हेक्टेयर से भी अधिक है। फिर गनावरी वाला काफ़ी बड़ी है, राखी गढ़ी इंडिया के अंदर ये साइट है और ये काफ़ी बड़ी साइट है। कालीबंगन, धोलावीरा, ये भी काफ़ी बड़ी साइट्स जो कि हैं, मतलब देर आर बिग। ये जैसे आज अगर जो हम, अ, अ, इंडिया में रहते हैं, अगर हमारी ये सिविलाइजेशन पैरिश कर जाए और आज से तीन चार हज़ार साल बाद कोई सिविल सोसाइटी हम हमारे पुराने रिमेन्स को एक्सकवेट करे तो इसी तरीके से मिलेगा। कुछ टाउन्स होंगे बहुत बड़े, दिल्ली, मुंबई, बैंगलोर जैसे होंगे, मोहनजोदारो, हड़प्पा कहलाएंगे उस समय वो। और उसके बाद कुछ टीयर टू टाउन्स होंगे जैसे कि भोपाल, जोधपुर, बीकानेर हो गया, तो उनको राखीगढ़ी या कालीबंगन या धोलावीरा। और उसके बाद जो टीयर थ्री टाउन्स होते हैं वो उस प्रकार से छोटे, और कुछ हमारे जो विलेजेस मिलेंगे, you know, और छोटी-छोटी सेटलमेंट्स होंगी। उसी प्रकार से हर एक civilization similar kind of, uh, pattern follow करती है। यही हमारी हड़प्पा सिविलाइजेशन का था। अगर आप आर्ट एंड कल्चर पढ़ना चाहते हो, अगर आप एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री पढ़ना चाहते हो, तो हमेशा एक बेसिक टाइमलाइन, बहुत छोटी सी बेसिक टाइमलाइन, यानी कि किस समय क्या हो रहा है उसको याद करके रखिए। वो आपके दिमाग के अंदर एक स्ट्रक्चर प्रोड्यूस करेगी जिसके अंदर आप इंफॉर्मेशन को ऐड कर सकते हो, सप्लीमेंट कर सकते हो। ठीक है, तो इस बहुत बेसिक है, बिल्कुल छोटा सा टाइमलाइन को अंडरस्टैंड करते हैं अपनी इंडियन सब कॉन्टिनेंट की। ठीक है, सबसे पहले बात करते हैं प्री हिस्ट्री की। प्री हिस्ट्री का मतलब होता है आज से 4000 साल पुरानी जो भी चीज है उसको प्री हिस्ट्री कहा जाता है। प्री हिस्ट्री का एक्चुअल मतलब यह है कि जब रिटर्न रिकॉर्ड्स एग्जिस्ट नहीं करते थे, हिस्ट्री बिगिंस जब रिटर्न रिकॉर्ड्स एग्जिस्ट करना स्टार्ट करते हैं, उससे पहले जो भी चीज होती है उसको प्री हिस्ट्री कहा जाता है। The writing word is basically history. इतिहास का मतलब लिखना ही होता है, इतिहास को लिखना कि जो इवेंट्स हैं, अ, समय के उनको लिख देना, उसको इतिहास कहा जाता है।
तो जब तक हमारे पास राइटिंग कैपेबिलिटीज़ नहीं है, जो कि अराउंड चार, साढ़े चार, पाँच हज़ार साल पहले ह्यूमैनिटी फाइंड आउट करती है, उससे पहले जो भी हुआ है उसको प्री हिस्ट्री कहा जाता है, ठीक है। हड़प्पन सिविलाइजेशन से पुराना जो भी है उसको प्री हिस्ट्री कहा जाएगा। उसके बाद आता है इंडस और सरस्वती सिविलाइजेशन, जो कि मोटा मोटी अगर आप देखो 2500 से 1500 बीसी होगा। ये अलग-अलग, कभी-कभी आप इसको 3500 से 1500 देखोगे, 3000 से 1500, अलग-अलग रेंजेस हैं, कोई मिडल हड़प्पन, कोई लेट हड़प्पन, कोई अर्ली हड़प्पन, तो उसमें कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। बट एक बेसिक आइडिया कि 3500 से 5000 साल पहले हड़प्पन सिविलाइजेशन एग्जिस्ट करती थी, जिसको हमें आज पढ़ना है। उसके बाद जब हड़प्पन सिविलाइजेशन खत्म हो जाती है 1500 बीसी में, तब आता है हमारा वैदिक पीरियड, जो वैदिक सिविलाइजेशन है 1500 से 1000 बीसी तक का, अप्रॉक्सी हज़ार छः सौ, हज़ार आठ सौ बीसी तक का, 600 से 700 साल का समय है। फिर उसके बाद आता है कि जो वैदिक सिविलाइजेशन है उसके एंड में जैनिज्म और बुद्धिज्म का राइज होता है इंडियन सब कॉन्टिनेंट में 600 अराउंड बीसी, 500-600 बीसी के करीब, यानी आज से ढाई हज़ार छब्बीस सौ साल पहले, ठीक है। वैदिक सिविलाइजेशन, महावीर, बुद्ध का जन्म होता है, महावीर का जन्म होता है और जैनिज्म और बुद्धिज्म का राइज होता है। उसके बाद इंडियन सब कॉन्टिनेंट का जो सबसे बड़ा, सबसे पहला, सबसे फर्स्ट लार्जेस्ट एम्पायर एग्जिस्ट करता है मौर्य पीरियड में, अशोक का, जो कि आज से 2300-2400 साल पहले हुआ था। That was the first and one of the greatest empires of the ancient world, not even solely of the India. यहाँ पर अलेक्जेंडर भी इन्वेड करता है अशोका का 272 बीसी, यानी कि 2300 साल पहले उनका राज्याभिषेक होता है और वो विश्व के one of the greatest kings ever में अपना नाम लिखवा लेते हैं। इंडीड वो सबसे पहले बेसिकली इंडिया के सबसे पहले राजा के नाम से भी जाने जा सकते हैं। इतना बड़ा एरिया उस समय उनके अंडर था। फिर golden age of Indian art and science, ये अराउंड 1700 साल पहले 300 एडी के अंदर गुप्ता एज स्टार्ट होती है, गुप्ता एम्पायर का एज स्टार्ट होता है, जिसको माना जाता है इंडिया की golden age of art and science. This is a very important period of the Gupta age, ठीक है। And then from the nineteen hundred, nine hundred to thousand AD के समय में इस्लामिक इन्वेडर्स स्टार्ट हो जाते हैं, मुस्लिम इन्वेजन्स। तो अगले 300-400 साल तक खिलजी है, अलग-अलग जो डायनेस्टीज़ हैं, इसी समय में भक्ति मूवमेंट और सूफी मूवमेंट स्टार्ट होती है। 1000 से 1500 एडी के समय में मुस्लिम इन्वेजन, इस्लामिक इन्वेडर्स का समय है और भक्ति और सूफी मूवमेंट्स का भी मेन पीरियड है। And then from 1500 Mughal empire start हो जाता है। It starts with the Babur, but Akbar basically उसको प्राइम पे ले जाता है। And for the first time the whole of the Indian subcontinent was almost under one emperor. और जब फाइनली uh, हमारे ये मॉडर्न इंडिया स्टार्ट हो जाता है, देखिए हज़ार से लेके 1800 तक मेडिवल है, 600 साल। 1800 के बाद सारा का सारा मॉडर्न इंडिया है, जैसे ही ब्रिटिशर्स बिगिन करते हैं। यहाँ पे 3500 से लेके यहाँ तक ये सारा का सारा एंशिएंट इंडिया है और इसके पुराना है प्री हिस्ट्री। इस चीज़ को अंडरस्टैंड करना हिस्ट्री के लिए, आर्ट एंड कल्चर के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस टाइमलाइन को, ये दोनों की दोनों चीज़ें मैं चैनल में फॉलो करता हूँ, शेयर करता हूँ, तो आप इसको आइडेंटिफाई कर लीजिएगा। Indus valley civilization, Vedic age, Mauryan dynasty, Gupta era, around 1700 से 1500 साल पहले गुप्ता एरा था। उसके बाद चोला एम्पायर, राष्ट्रकूटा पालास और प्रतिहारास के जो एम्पायर है, ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी आर्ट एंड कल्चर को पढ़ने के लिए, ठीक है। अब अपनी खोल लीजिए Nitin Singhania art and architecture का पहला चैप्टर, जिसको कहते हैं हड़प्पन आर्ट एंड आर्किटेक्चर को हम पढ़ने की कोशिश करते हैं। क्योंकि हमारे पास Harappan, Harappan art and architecture के बारे में बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं है, तो ये ट्रीमेंडसली ईजी और सिंपल है। इसको सिर्फ और सिर्फ चार सेक्शंस के अंदर हमको पढ़ना है। Number one, sites and the findings. Harappa के जो sites, Harappan culture, Indus valley civilization के जो साइट्स हैं, उनके मेजर साइट्स 1400 में से 20-25 के करीब हमें पढ़ने हैं, और किस साइट से क्या मिलता है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। We need to understand and identify कि कौन सी, जैसे मोहनजोदारो से कौन सा स्कल्पचर मिला है, कौन सी सील हड़प्पा से मिली है, लोथल में क्या मिला है, लोथल किस प्रकार का टाउन हुआ करता था, ऐसी इंफॉर्मेशन। अगर आप, आपको मैं इंडिया का मैप दे दूं तो आप बहुत आसान, प्रेजेंट डे इंडिया के बारे में आप बता सकते हैं कि बेंगलोर किस लिए फेमस है, मुंबई किस लिए फेमस है, दिल्ली किस लिए, जैसे Delhi is the political administrative capital, Mumbai is the financial capital, Bangalore is the Silicon Valley of India. तो ये जो चीज, कोई इंडस्ट्रियल टाउन आप बता सकते हैं, Jaipur is the pink city of India, right, Lucknow नवाबों का शहर है। ये जो सारी की सारी चीजें हैं, यही चीज हमें मोहनजोदारो कल्चर के बारे में जाननी है कि वहां के जो टाउन थे क्या किया करते थे। बहुत ही सरल है, इट्स वेरी इजी। उसके बाद आर्किटेक्चर, कि उनके जो बिल्डिंग्स हमें मिली हैं एक्सकवेट कर कर कैसी होती थी, क्या पर्पस था। आज आपके शहर में कोई एक बिल्डिंग है जिस जो मॉल है, जिसको शॉपिंग पर्पस है, कहीं जगह मार्केट्स हैं, ऑफिस की बिल्डिंग्स होती हैं, स्टेडियम्स हैं, स्विमिंग पूल्स हैं, अलग अलग प्रकार की बिल्डिंग्स है, अलग अलग पर्पस। तो हमें जब मोहनजोदारो की सिविलाइजेशन मिली तो वहाँ पे जो जो बिल्डिंग दिखी तो हमें उसी के पर्पस आइडेंटिफाई करने लगे कि गवर्नमेंटल बिल्डिंग्स कौन सी हैं, प्राइवेट कौन सी है, ये किस काम आती थी, ये हमें जानना है, कैसे उन्होंने टाउन को प्लान किया हुआ था। और फिर वहाँ की साइट से वहाँ के कुछ कुछ आर्टिफैक्ट्स मिले हैं, ठीक है, कोई स्कल्पचर मिला है ब्रॉन्ज से बना हुआ, ठीक है, कुछ सील्स मिली हैं। सील्स का मतलब है कुछ स्क्वायर मिट, स्टी, स्टीएटाइट मिट्टी से कुछ स्क्वायर सील्स हैं जिसके ऊपर आ, किसी एनिमल के चित्र हैं और कुछ लैंग्वेज लिखी हुई है, जो कि इंडस वैली सिविलाइजेशन की जो लैंग्वेज है अभी तक डिसाइफर नहीं हुई है। और कुछ टेराकोटा, टेराकोटा का मतलब भुनी हुई मिट्टी, हार्डन मिट्टी को टेराकोटा कहा जाता है। तो टेराकोटा के बने हुए कुछ कुछ आर्टिफैक्ट्स मिले हुए हैं। तो स्कल्पचर्स में आती हैं ये तीनों की तीनों चीज़ें और इन तीनों चीज़ों को हमें पढ़ना है। एंड then वहाँ के पॉटरी, उस समय के बर्तन मिले हैं, उन बर्तनों के बारे में जानना जरूरी है। बस ये चार सेक्शंस हैं हड़प्पन आर्ट एंड आर्किटेक्चर के, ठीक है। इसमें से कौन कौन सी चीज पे याद करना है हमें, मैं उसके ऊपर फोकस करता हूं। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले the sites and the findings. First of all it is necessary to identify कि हड़प्पा की कौन सी साइट्स हैं इंपॉर्टेंट वन और वहां से क्या मिला है, ठीक है। इसको एंशिएंट इंडिया की किताब से पढ़ोगे तो ज़्यादा बेटर याद रहेगा क्योंकि उसमें कॉन्टेक्चुअल इंफॉर्मेशन दी होगी। Nitin Singhania में ऑब्जेक्टिव पॉइंट वाइज नोट्स हैं, ठीक है। चलो देखते हैं हम कौन से हैं, जैसे कि मेजर आईवीसी साइट्स दोबारा से देखते हैं। तो अब हमें पता है कि वेस्ट की जो सबसे साइट है उसको कहते हैं सुतागेंदौर, ठीक है, सुक्तागेंदौर। उसके बाद जो ईस्ट की है उसको, सॉरी नॉर्थ की है मांडा, सबसे नॉर्दर्न मोस्ट। आलमगीरपुर हमारी सबसे ईस्टर्न साइट है, यूथ उत्तर प्रदेश के अंदर है। और दायमाबाद जो है सबसे सदर्न साइट है, ठीक है। और उसके बाद अब हम साइटों को देखेंगे यहाँ पर कौन कौन सी है। देखिए ये हड़प्पा, देखिए यहां पर कंफ्यूजन होना बहुत वैलिड है। इसको कहा जाता है इन जनरली हड़प्पन सिविलाइजेशन या फिर Indus valley civilization, but interestingly Harappa is not on the banks of Indus, it is on the banks of the Ravi. ये क्वेश्चन अगर मैं होता तो अगले साल यूपीएससी में पूछ देता, ठीक है। तो बट इस बात को ध्यान रखना, Mohenjodaro though it is on the bank of the Indus, west bank of the Indus, and Harappa is on the east bank of the Ravi. इस बात को ध्यान रखना क्योंकि ये कंफ्यूजन बनता तो है, क्वेश्चन भी बनता है ये। उसके बाद ये प्रेजेंट डे इंडिया पाकिस्तान का बॉर्डर है, ठीक है। तो कालीबंगन इंडिया में है, सुरकाताड़ा ये इंपॉर्टेंट है, अभी डिस्कस करेंगे, इंडिया के अंदर है। धोलावीरा इंडिया के अंदर है, लोथल इंपॉर्टेंट है, इंडिया के अंदर है, कालीबंगन इंपॉर्टेंट है, इंडिया के अंदर है, राखी घड़ी इंपॉर्टेंट है, इंडिया के अंदर है। और वहां पर जो सबसे इंपॉर्टेंट है मोहनजोदारो और हड़प्पा, ठीक है, दैट इज इट. चलिए अब देखते हैं, जैसे सबसे पहले हड़प्पा की जो साइट थी, क्या अब पर्पस देखो कि क्या होता है। हड़प्पा की जो साइट मिली जो कि इस समय पाकिस्तान के रावी नदी के किनारे पर पाई गई थी। अब वहां से हमें क्या क्या मिला, व्हाट वाज द पर्पस, क्या मिला? सबसे पहले जो ये मूर्तियां हैं जिनको मदर गॉडेस की मूर्तियां कहा जाता है, टेराकोटा भुनी हुई मिट्टी से बनी हुई है, ये जो दोनों की दोनों मूर्तियां हैं ये हमें हड़प्पा की साइट से मिली। Wheat and barley in wooden mortar, हमें वहां पर वीट और बार्ले के बेसिकली इंस्टेंसेस मिले हैं कि वहां पर यूज होता था। अच्छा दो है, देखो एक तो वीट और बार्ले है वो हड़प्पा में मिला है, राइस भी मिला है कहीं पर, ठीक है, कहां पर मिला है राइस ये हमें अब आइडेंटिफाई करना है, हमें याद रखना है क्योंकि ये सीधा क्वेश्चन पूछा, राइस का एविडेंस हड़प्पन सिविलाइजेशन में कहां पर है।
ठीक है। दूसरा, मोहनजोदारो यहाँ की सबसे इंपॉर्टेंट साइट है, ऑलमोस्ट सबसे मेजर आर्टिफैक्ट्स हैं वो यहीं से मिले हैं। आप जो इस समय स्क्रीन पर तीन फोटो देख रहे हैं, ये तीन हड़प्पन सिविलाइजेशंस के सिंबल हैं। These three are the most popular symbols of the Harappan civilization. ये जो है, इस मूर्ति को टेराकोटा की बनी हुई मूर्ति है, इसको कहा जाता है प्रीस्ट किंग स्कल्पचर, ठीक है। हमें इसका पर्पस नहीं पता ये क्या था, क्या करता था, बट अब इसको प्रीस्ट किंग के नाम से जाना जाता है। ये हड़प, ये मोहनजोदारो साइट पर मिला था। ये द डांसिंग गर्ल, ये एक ब्रॉन्ज का स्कल्पचर बनाया हुआ है जिसका नाम है डांसिंग गर्ल, और ये एक इंपॉर्टेंट सील है जिसको पशुपति सील के नाम से जाना जाता है। इन तीनों की क्या क्या इंपॉर्टेंस है, इसको तीनों में सेपरेट में हम स्कल्पचर में डिस्कस करेंगे, but you need to understand कि ये तीनों के तीनों जो चीजें हैं, इन तीनों की तीनों चीज ये हड़प्पन सिविलाइजेशन के सिंबल हैं, तीनों के तीनों मोहनजोदारो से मिले थे। अच्छा, इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये जो बियर्डेड प्रीस्ट की जो ये मूर्ति है, ये इस समय पाकिस्तान के नेशनल म्यूजियम में है, और ये जो डांसिंग गर्ल है ये हमारे पास इंडिया के नेशनल दिल्ली के अंदर म्यूजियम के अंदर है, और इस पशुपति सील ये भी भारत के पास है। यह हुआ क्या कि देखिए, excavation of Harappan civilization began in 1921 और ट्वेंटी, ट्वेंटी वन के समय में, ठीक है। और वो जितनी भी साइटें आज देखोगे वो प्रेजेंट डे पाकिस्तान में है। तो जब इंडिया पार्टीशन हुआ, पाकिस्तान भी लाइक कि जो हमारी टेरिटरी से मिला था वो हमें सारा का सारा वापस दे दो, एंड इंडिया भी लाइक कि ऐसा नहीं चलेगा, आधा आधा करना हो तो कर लो। तो हमने लिटरली जितने भी आर्टिफैक्ट्स हड़प्पन सिविलाइजेशन से मिले थे वो आधे आधे कर लिए, आधे पाकिस्तान को दे दिए, आधे हमें रख लिए। तो ये बियर्डेड प्रीस्ट उनके पास चला गया और डांसिंग गर्ल हमने इंडिया के पास रह गया। तो ये जो मोहनजोदारो की सिटी है, यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं इसको याद रखने वाली, द ग्रेट बाथ मिला है यहाँ के अंदर, इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। बियर्डेड प्रीस्ट का जो ये स्कल्पचर है ये मोहनजोदारो से मिला है, ये बहुत ही फेमस ब्रॉन्ज स्टैचू है डांसिंग गर्ल का, और जो पशुपति सील है, ये तीनों की तीनों चीजें इंपॉर्टेंटली यहाँ पे मिली है। और चौथी जो चीज़ है इसको ग्रेट बाथ पे याद रखना कि ग्रेट बाथ नाम का एक बिल्डिंग है, you know, जब ऐसा माना जाता है कि वो एक पूल था, काफी बड़ा पूल है, जिसके साइज से देख के उसको ग्रेट बाथ का नाम दिया गया है। अब धोलावीरा जो है गुजरात की, this is an important site. क्यों इंपॉर्टेंट है अभी बताते हैं। यहाँ पर एक वाटर रिजर्वायर मिला है, वाटर हार्नेसिंग सिस्टम, स्टेडियम मिले हुए हैं, डैम्स बने हुए हैं और एम्बैंकमेंट्स बने हुए हैं। धोलावीरा क्यों इंपॉर्टेंट है? हड़प्पन सिविलाइजेशन की ये इंडिया के अंदर एक ही साइट है जिसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट मिला हुआ है। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है ये। तो ये बात इंपॉर्टेंट याद रखिए कि धोलावीरा इन गुजरात और 2021 में ही मिला है, ठीक है, रिसेंटली ही मिला है, तो it's becomes important for you. तो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का इंडिया में एक ही, अच्छा पाकिस्तान में भी एक ही है, सिर्फ मोहनजोदारो को ही वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया है। So there are only two Indus Valley Civilization sites which has the World Heritage Site status. India के अंदर धोलावीरा और पाकिस्तान के अंदर मोहनजोदारो। तो which you should actually, I am curious about it कि हड़प्पा को अब तक क्यों नहीं दिया गया है, क्योंकि it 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 is as important as Mohenjodaro and it is as big, it's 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 a big city, छोटी भी सिटी नहीं है, उसके नाम पे सिविलाइजेशन है, उसको नहीं मिला है। तो Mohenjodaro and Dholavira, remember it, very important. उसके बाद इंडिया का एक और इंपॉर्टेंट टाउन है जिसका नाम है लोथल, जो इंडिया के अंदर है। इसको Manchester of Indus Valley Civilization कहा जाता है। अब किसी भी चीज को मैनचेस्टर कहोगे ना तो हमेशा उसका एक ही रिजल्ट निकला कि this is the Manchester of that area, Manchester of that time. देखिए मैनचेस्टर मॉडर्न वर्ल्ड में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जब स्टार्ट होती है तो मैनचेस्टर एक ऐसा टाउन है जो कि ट्रेड, कॉटन ट्रेड के लिए स्पेसिफिकली बहुत ज़्यादा फेमस होता है। तो टेलिंग समवन कि मैनचेस्टर हो, ये दिस ये टाउन मैनचेस्टर है, उसका मतलब होता है कि वहां पर कॉटन उगता है, कॉटन का ट्रेड होता है। ये बातें दो इंफॉर्मेशन आपको देगी कि इंडस वैली सिविलाइजेशन का एक टाउन है जिसको मैनचेस्टर कहा जा रहा है, यानी कि वहां इंडस वैली सिविलाइजेशन पर कॉटन एग्जिस्ट करता है। ये बातें आपको पता होनी चाहिए क्योंकि सिल्क नहीं है। यही क्वेश्चन है कि does silk exist in Indus? No, it doesn't. But does cotton? Yes. And then they will ask you कि कहां पे मिला है कॉटन? लोथल के अंदर। क्यों? क्योंकि लोथल में एक नेवल ट्रेड एग्जिस्ट करता है, यहां पर डॉकयार्ड पाया गया है। एंड मोर इंपॉर्टेंटली जो हम डिस्कस कर रहे थे, राइस, चावल के एविडेंस मिले हैं यहां पर। वीट और बार्ले के हड़प्पा में थे और चावल का एविडेंस लोथल में मिला। इतनी इंपॉर्टेंट सिटी है ये। फायर अल्टर्स मिले हैं, painted jar and practice of the burial of the cremated remains. देखो ये जो है इसको हम क्यों कर रहे हैं, बरियल ऑफ क्रीमेटेड रिमेन्स, ये जो this is a very important event कि जब हम किसी मृत व्यक्ति के शव को जला देते हैं और उसके बाद जो उनके रिमेन्स हैं, उनकी जो राख है, उसको बरी करते हैं। This gives a tremendously important information about the religious और the social belief of the society. तभी हम इस बात पर बहुत फोकस कर रहे हैं कि इस सिटी के अंदर ऐसे एविडेंस मिले हुए हैं जहां पे मरने के बाद जो रिमेन्स थे उनको बरी कर दिया गया है, क्योंकि this will actually aid us in understanding it. चलिए उसके बाद राखी गढ़ी के बारे में बात करते हैं। Rakhigarhi in Haryana is considered to be the largest site of Indus Valley Civilization is a wrong statement. ये मैंने यहां पर इसलिए लिखी है क्योंकि Nitin Singhania में दिया गया है, ये गलत स्टेटमेंट है। सबसे पहले बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। ये रिसेंटली मिली है, है काफी बड़ी, बट सबसे बड़ी मोहनजोदारो है। इंडिया में जो सबसे बड़ी है वो धोलावीरा है। ये स्टेटमेंट गलत है तो मुझे लगा कि इसको क्लियर यहीं पर किया जाएगा तो ही बेहतर रहेगा। इसको चेंज कर लेना अपनी किताब के अंदर। यहाँ पर ग्रेनरी मिली है, ऐसी जगह जहां पर अनाज को रखा जाता है, गोडाउन्स है अनाज के, ड्रेन्स हैं, टेराकोटा की ब्रिक्स मिली हुई है। It is called the provincial capital of Harappan civilization. I have no idea why it is called, पता नहीं शायद इंडिया में थी तो हमने इसको करवा दिया, मतलब आर्कियोलॉजिस्ट से रिक्वेस्ट करके कि मोहनजोदारो उधर गया, हड़प्पा उधर गया, हे Rakhigarhi was the provincial capital, या ठीक है। तो एंड then छोटे छोटे हैं। अच्छा, यहां पर बात करेंगे सुरका तोड़ा के, सुरकोताड़ा, probably the, uh, most controversial discussion of, uh, this lecture right now. Surkotada Gujarat के अंदर है, ठीक है। आप देखिए यहां पर फोटो में ये रहा सुरका तोड़ा, मैंने बोला था कि इसको डिस्कस करते हैं। सुरका तोड़ा, यहां पर एक बहुत मेजर डिबेट एग्जिस्ट करता है कि क्या इंडस वैली सिविलाइजेशन के पास हॉर्स की नॉलेज थी, क्या हॉर्स उनकी सिविलाइजेशन में किसी प्रकार का रोल प्ले करता था या नहीं करता था। अब जो वहां से आर्टिफैक्ट मिलते हैं, सील मिलते हैं, स्कल्पचर मिलते हैं, तो उनके ऊपर कुछ ना कुछ एनिमल बने हुए हैं, राइट। तो अब अगर किसी पे एलिफेंट बना है तो हमें पता ही नहीं, एलिफेंट पता है, हॉर्स बने हुए हैं तो हॉर्स पता होगा। तो हम किसी भी सिविलाइजेशन में उन पिक्चर्स को आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं। पूरी इंडस वैली सिविलाइजेशन में कहीं पर भी हॉर्स एग्जिस्ट नहीं करता है, ना उनके चित्रों में, ना उनके स्कल्पचर में, ना उनके हमें किसी और तरीके का एविडेंस मिला है। एक साइट है गुजरात में सुरकोताड़ा की, जहां से कुछ रिमेन्स मिले हैं जिन्हें माना जाता है कि वहां पर हॉर्स की बोन्स हैं, घोड़े की कुछ पुरानी बोन्स के कुछ एविडेंस मिले हुए हैं। नाउ दिस इज डिबेटेबल, ये बहुत ही लेट हड़प्पन में मिला है, इसकी जो टाइमिंग्स है वो 1500 बीसी के समय है। कहने का मतलब है कि या तो ये प्रॉबेबली, अ, उस समय तक सिविलाइजेशन पेरिश कर चुकी थी और तभी शायद, अ, घोड़े के कुछ रिमेन्स हैं, और खासकर से प्रॉबेबली हड़प्पन सिविलाइजेशन में कोई इंपॉर्टेंट रोल प्ले, प्ले नहीं किया हॉर्स ने, और शायद हो, हो सकता है उन्होंने डोमेस्टिकेट ना भी किया, वो ना भी जानते हो। कई जगहों पर यह भी पढ़ोगे कि इट इज डिबेटेबल, कुछ आर्कियोलॉजिस्ट कहते हैं कि these are not the remains of the horse, probably इसको गलत तरीके से आइडेंटिफाई किया जा रहा है। बट आपको एकेडमिक और एग्जाम पर्सपेक्टिव से यह याद रखना है कि हॉर्स का जब कॉन्टेक्स्ट आएगा इंडस वैली सिविलाइजेशन में तो हमेशा सिर्फ सुरकोताड़ा इन गुजरात के कॉन्टेक्स्ट में ही आएगा। मेहरगढ़ ये हमने पढ़ा है, इट्स द नियोलिथिक साइट जहां से ऑलमोस्ट इंडियन सब कॉन्टिनेंट की सेटलमेंट लाइफ की स्टार्ट होती है। इसको प्रीकर्सर माना जाता है इंडस वैली सिविलाइजेशन से। यहाँ पर पॉटरी और कुछ प्रकार के कॉपर टूल्स यानी नियोलिथिक और chalcolithic, and then it is precursor to the Indus valley civilization पाई जाती है। Look at the importance of this site, और हमें पता भी नहीं था, आपको पता था? गुड। अच्छा, ये एक और इसको, अच्छा this is the important point, इसको भी याद रखना प्लीज आज। चान्हूदारो, चान्हूदारो एक ऐसी साइट, जितनी भी इंडस वैली सिविलाइजेशन की साइट्स है ना, वहां पर सिटेडल जरूर मिलता है। सिटेडल का मतलब होता है शहर का एक थोड़ा सा रेज्ड प्लेटफॉर्म जहां पे कुछ इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स है, स्लाइटली सा रेज्ड प्लेटफॉर्म्स। हर साइट में, मोहनजोदाड़ो में भी है, हड़प्पा में भी है, लोथल, हर जगह पर है। सिर्फ एक टाउन है चान्हूदारो जहां पर ये नहीं है। It is the only city without a citadel, without a raised platform, without a platform जहां पे बिल्डिंग्स किसी प्लेटफॉर्म पे है, सब कुछ सब सेम ही लेवल पर है। यहां पर लिपस्टिक्स Ladies and gentleman, ladies more specifically, lipstick के एविडेंस फाइंड किए गए हैं Chanhudaro. So if the girls are transported और travels, time travels to the Indus Valley Civilization, they won't feel quite out of the place. ठीक है, कोटबाला पाकिस्तान के अंदर है, जहां पे सबसे पहले फर्नेस, फर्नेस आग की भट्टी के एविडेंस मिलते हैं, which is an important technological advancement. तो now you get the point of me, right? Indus Valley Civilization जब आप पढ़ें तो इस बात पर ध्यान रखना है हम किस साइट के बारे में पढ़ रहे हैं, और क्योंकि हमारे पास बहुत कम है। अब जैसे ब्रॉन्ज का जो स्कल्पचर वो हर जगह नहीं मिला, एक ही जगह है मोहनजोदारो। वो ब्री, वो जो प्रीस्ट, बियर्डेड प्रीस्ट की जो हमने पिक्चर देखी है वो बहुत सारी नहीं है कि हर जगह से मिले जा रही है, एक ही मिली है। आ, वर्ल्ड हेरिटेज है वो इस समय वर्ल्ड की, पाकिस्तान के पास है, लेनी पड़ेगी उनसे किसी तरह से। तो hence we need to know कि ये लिए कहां से थे, मिली कहां से है, कौन सी चीज। अच्छा, अब हम जब पूरे के पूरे हड़प्पन सिविलाइजेशन को इन थर्ड पर्सन, मतलब पूरे पर्सपेक्टिव में पढ़ते हैं, तो हमने देखा कि वहां पे ना टोटल जितनी भी साइट्स हैं अप्रॉक्सीमेटली तीन टाइप की बिल्डिंग्स पाई जाती हैं। लॉजिकली एक तो ड्वेलिंग हाउसेस यानी कि रेजिडेंशियल बिल्डिंग, अब लोग थे वहां पर उस समय तो कहां पे रहेंगे। दूसरा public buildings, it will be आज की तरह ही है, आप एक प्राइवेट हाउस है और बाकी जितनी भी बिल्डिंग्स है वो सारी की सारी पब्लिक बिल्डिंग्स है, गवर्नमेंट बिल्डिंग्स है, मॉल्स हैं, स्टेडियम्स है, ये सारी की सारी पब्लिक बिल्डिंग्स है। वहां पर भी इसी प्रकार से था, ड्वेलिंग हाउसेस थे जहां पे लोग रह रहे हैं, पब्लिक बिल्डिंग्स थे। और एक तीसरा इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स जो कि इस सिविलाइजेशन के साथ जुड़ा हुआ है वो है पब्लिक बाथ का। बड़ा इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट सिविल कैरेक्टरिस्टिक्स है इंडस वैली सिविलाइजेशन का। तो सिविलाइजेशन की जो ये सिटीज हैं, अर्बन, अर्बन ये वर्ड मैंने इतनी बार इसलिए यूज किया है क्योंकि that is the point of Indus Valley Civilization. We are fascinated by it. क्यों? क्योंकि ये अर्बन सिविलाइजेशन थी। अर्बन का मतलब होता है जहां पर प्लानिंग की जरूरत पड़े, जहां पे सारे के सारे लोग एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंडेंट ना हो, यानी वहां पर और ट्रेड होता होगा, वहां पर इंडस्ट्रीज होती होंगी, वहां पे बड़े सारे से लोग, अ, सेकेंडरी और टर्शरी, अ, प्रोफेशंस में इन्वॉल्व होंगे, तभी अर्बन होता है। अर्बन का मतलब होता है कि वहां पर किसी प्रकार से सिटी को कोई म्युनिसिपल या कोई ब्यूरोक्रेटिक गवर्नमेंटल स्ट्रक्चर कंट्रोल करता होगा, विच इज इंटरेस्टिंग। क्यों? क्योंकि ये चार हजार पांच हजार साल पुरानी बात है और उस समय ये सब चीजें एग्जिस्ट करती थी, तो ये याद रखने, जानने योग्य बातें हैं। अब सिविलाइजेशन अर्बन प्लानिंग के लिए जाती जाती है। यहां पर जो हाउस मिलते हैं वो बेक्ड ब्रिक, मिट्टी से, मिट्टी की भट्टी से जो ईंटें होती हैं, तभी तो ये सर्वाइव कर गई, उससे बने हुए हैं। बहुत ही एलेबोरेट ड्रेनेज सिस्टम है, वाटर सप्लाई सिस्टम है, और there is a cluster of large non residential building. क्यों इंपॉर्टेंट है? आप गांवों में जाके देखिए, गांवों में पब्लिक बिल्डिंग बहुत कम होती है, सारे के सारे रेजिडेंशियल हाउसेज एक, अ, क्या नाम है, क्लस्टर में रहते हैं और कुछ एक दो ही पब्लिक बिल्डिंग होती है। शहरों में जाकर देखोगे तो there will be always spaces जहां पर क्लस्टर ऑफ पब्लिक बिल्डिंग्स है। एक, एक एरिया है जहां पर सिर्फ ऑफिसेज होते हैं, एक एरिया है जहां पर सिर्फ शॉपिंग की दुकानें हैं, राइट। तो जो एक क्लस्टर ऑफ पब्लिक बिल्डिंग्स एक जगह पर होने का कैरेक्टरिस्टिक होता है, ये सिर्फ और सिर्फ अर्बन सिविलाइजेशंस में पाया जा सकता है, and hence Indus valley civilization में है। मेटलर्जी, कॉपर, ब्रॉन्ज, लेड और टीन, ये चारों के चारों मेटल हैं जो कि हमें हड़प्पन सिविलाइजेशन में मिलते हैं। आयरन नहीं मिलता है क्योंकि आयरन तो एज अभी स्टार्ट ही नहीं हुई है, ये ब्रॉन्ज एज का समय चल रहा है, इसके खत्म होने के बाद आयरन एज आएगी, ठीक है। ये क्वेश्चन है, it's a prelims question, it can be asked. अब यहां पर देखिए, इससे, इस मैप से समझ में आएगा कि क्या हुआ करता था हड़प्पा के समय में। और इसको कहते हैं, देखो पूरी की पूरी टाउन है, सिटी है, ये एक एरिया है, हर, हर एक, this is how the basic planning of this civilization is, कि एक एरिया जो थोड़े से रेज्ड स्ट्रक्चर पर बना होता है जिसको कहा जाता है citadel. This actually works, this is even in the modern civilization में भी ऐसा होगा। आप अगर जाके, आप अगर राजस्थान में जाएंगे तो जितने भी जो किले हैं वो एक पर्टिकुलर हाइट पर होते हैं, थोड़े थोड़े से हाइट पर किसी प्रकार से, जहां से सिटी पूरा पूरा टाउन दिखता है। आज भी आप, आप इंडीड जो मॉडर्न सिटीज भी हैं उसमें भी देखेंगे तो ये जो पॉश एरिया है या जो इलीट एरिया है, it is geographically is more on of a raised platform के ऊपर होता है। और ऐसा ही सिस्टम जो था वो हमारे मोहनजोदारो के समय में भी था। अच्छा, अब यहां पर इस फोटो को देख के लगाओ, देखो स्ट्रेट लाइंस हैं, first sign of planning, straight grids हैं। अगर आप गांवों में देखोगे तो गांवों का जो रोड का जो स्ट्रक्चर होता है वो इस प्रकार से होता है, स्ट्रेट रोड्स नहीं होती है, मुड़ मुड़ कर जाती है, राइट। अर्बन एरिया ही इस प्रकार से, कई हमारे शहर भी हैं जहां पर नहीं है, बट प्लान्ड अर्बन एरिया जो होंगे वो हमेशा रेक्टिलीनियर जो होंगे ग्रिड्स के द्वारा बनाए जाएंगे। और उसके बाद एक प्रकार की फोर्टिफिकेशंस है यहां पे, बिल्कुल मॉडर्न शहरों जैसा प्लान है, एंड ये 4000 साल पहले की बात है। नेटवर्क ऑफ हाउसेस, उसमें अर्बन और सोशल एलिमेंट जैसे कि रोड होती हैं, फायर पिट्स और इंडस्ट्रियल बिल्डिंग्स जो कि अर्बन एलिमेंट्स हैं, ये यहाँ पर एग्जिस्ट करते हैं। And this is what the fascinating thing about these towns are. अब सबसे बड़ी जो इंटरेस्टिंग बात है यहाँ पर, एक तो पब्लिक बिल्डिंग्स हो गई, एक रेजिडेंशियल बिल्डिंग हो गई। इन सिटीज में पब्लिक बाथ जरूर मिलता है। पब्लिक बाथ यानी कि एक बड़ा सा पूल जहां पे लोग इकट्ठे हो सकते हैं, लोग इकट्ठे स्नान कर सकते हैं, which is an important feature. क्यों? क्योंकि जहां पर भी देखोगे पब्लिक बाथ ना एक रिचुअलिस्टिक क्लींजिंग को सिग्निफाई करता है। आप देखिए अभी कहां पर आपके कंट्री में, आपके शहर में, आपकी सोसाइटी में कहां पर पब्लिक बाथ्स हैं? गुरुद्वारों में, मंदिरों में, यानी कि जहां पर भी पुरानी सिविलाइजेशन में जब भी एक पब्लिक बाथ का कॉन्सेप्ट होता है उसको कहा जाता है कि वो रिचुअलिस्टिक क्लिनजिंग का कोई ना कोई इंपॉर्टेंस है उस सोसाइटी के अंदर। अब यहाँ पर गैलरीज हैं, रूम्स हैं। अब इसका सबसे इंपॉर्टेंट और जो सबसे फेमस एग्जाम्पल है उसका नाम है ग्रेट बाथ, जो कि मोहनजोदारो में एक्सकवेट किया गया था। तभी तो मोहनजोदारो इतनी इंपॉर्टेंट है। एंड this, ये आर्कियोलॉजिस्ट को फैसिनेट करता है कि ये इन्होंने बड़ा सारा सा पूल बना रखा था आज से 4000 साल पहले, 5000 साल पहले। ऐसा कुछ दिखता होगा। अगर आप आज चले जाओगे, उस फोटो में नहीं दिख पा रहा है the great bath, but something like this. इसकी जो कंस्ट्रक्शन है वो तो थोड़ी मॉडर्न है, but yes according to that time, but ऐसा कुछ इसका ग्रेट बाथ का वर्जन होगा मोहनजोदारो के अंदर, ठीक है। इसके अलावा ग्रेट बाथ नाम की जो बिल्डिंग है, इसके अलावा जो है the most striking feature is advanced drainage system. देखो हमारी जो मॉडर्न सोसाइटी है ना, हमको पता नहीं चलता है, बट वो सिर्फ और सिर्फ सस्टेन बैकग्राउंड पर रहती है मॉडर्न प्लम्बिंग की वजह से। और जो मॉडर्न प्लम्बिंग है ना, वो यूरोप ने इन्वेंट की थी फोर्टीन फिफ्टीन हंड्रेड, पाँच सौ छः सौ साल पुरानी है, उससे ज़्यादा नई नहीं है। तो जो ये मॉडर्न प्लम्बिंग सिस्टम है, जब हम कभी पुरानी सिविलाइजेशन को एक्सकवेट करते हैं और वहाँ पर कोई एडवांस ड्रेनेज सिस्टम पाते हैं ना, तो this is very surprising to us, क्योंकि है तो ये सिर्फ 400-500 साल पुरानी वाली चीज़ें, लेकिन this civilization had an drainage system at 5000 years ago. This is what is amazing about Indus Valley Civilization. अलग-अलग छोटे-छोटे ड्रेन्स थे जो कि हर हाउस से निकलते थे, larger drains running alongside the main road. जैसा आजकल के गांवों में अगर आप देखेंगे, कुछ जो, अ, पुराने गांव है जिसमें वो सिस्टम होता था, वो सिस्टम आपको लगेगा आज तो गांव में है, but that system existing 5000 years ago is, is amazing basically. In drains को कवर किया जाता था लूजली और क्लीनिंग का मेंटेनेंस का सिस्टम था। ये फीचर है drainage system, advance drainage system is a feature of Indus Valley Civilization. तो अब प्ला-, टाउन प्लानिंग, उनकी बिल्डिंग, ग्रेट बाथ के बारे में पढ़ने के बाद अब आ जाते हैं स्कल्पचर के ऊपर, क्योंकि वहां से हमें कुछ कुछ चीजें मिली उसके बारे में। अब तीन उसके सेक्शंस हैं। एक तो हमें मिली हैं सील्स वहां से, like these, these kind of seals, ठीक है। इनका कमर्शियल पर्पस था, एजुकेशनल पर्पस था, रिलीजियस पर्पस था, उसके ऊपर स्पेकुलेशंस है, उसके ऊपर कुछ एविडेंस है, बात करते हैं। देन हमें वहां पर मिली है कुछ bronze figures, this bronze sculpture जो सबसे फेमस है, ये डांसिंग गर्ल है ऑफ मोहनजोदारो। और देन देयर आर कुछ मूर्तियां बनी हुई हैं जो कि टेराकोटा यानी ये जो भुनी हुई मिट्टी के द्वारा बनाया जाता है, ऐसे वाले। तो इन तीनों, तीनों को एक बार पढ़ते हैं, सील्स के बारे में पढ़ते हैं सबसे पहले, ठीक है, और फिर एक एक जो सबसे इंपॉर्टेंट इनका स्कल्पचर है उसके बारे में। तो सील्स, अब क्या है, स्टीएटाइट, ये वो मिट्टी होती है जो नदियों के नीचे मिलती है, ओके। इस स्टीएटाइट मिट्टी के द्वारा कुछ सील्स बनाई गई हैं, ठीक है, ऐसी जो सील्स होती हैं, ये सारी की सारी इन जनरल स्क्वायर कलर, स्क्वायर में है। There are some triangle also, कुछ दूसरी शेप्स भी हैं, बट मेजॉरिटी ऑफ देम ऐसी स्क्वायर शेप की है। और इनका देखो सबका सेम सम सेम तरीके से देखो, it is dominated by one animal, एक बड़े एनिमल बनते हैं और इसके ऊपर कुछ लिखा हुआ है इंडस वैली सिविलाइजेशन के स्क्रिप्ट में, जो कि अनडिसाइफर्ड है, तभी उसकी वजह से हमें इसके पर्पस पर स्पेकुलेशन देनी पड़ रही है। सबके सबका यही सिस्टम है। This is what a seal does, ठीक है। पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट है जिसको डिसाइफर नहीं किया गया है। यूजुअली इनके ऊपर एनिमल इंप्रेशन होते हैं। कौन कौन से एनिमल? जैसे कि unicorn, bull, rhinoceros, tiger, elephant, buffalo, bison, goat, markhor, ibex और क्रोकोडाइल। याद रखना है। अभी पता चला कि मोहनजोदारो में वो ऋतिक रोशन को कौन सा क्यों बकरी, सींग वाली बकरी दिखती थी। They picked this idea, Harappan civilization में कुछ सील्स हैं और उस पर किसी प्रकार का यूनिकॉर्न बना हुआ है, तो उनको लगा कि इसको मूवी का मोटिव बनाते हैं। अच्छा, क्यों ये याद रखना है? क्योंकि यूपीएससी पूछेगी कौन से एनिमल हैं सील्स के ऊपर, दो नहीं है। Cow has not been found on any seal. Vedic civilization जब स्टार्ट होती है ना, तो cow is the central to Vedic civilization, it's a pastoralist civilization. Cow वहां का सेंटर है, उसकी प्रीकर्सर इंडस वैली सिविलाइजेशन में एग्जिस्ट ही नहीं कर रही है cow. And horse also, horse किसी भी सील पर नहीं है। हॉर्स के डिबेटेबल, डिबेटेबल क्या नाम है, एविडेंस है। अगर वैसे आने वाली क्लास में वैसे पता चल जाता, स्वाट वैली पाकिस्तान में है इस समय, यहां से first time non debatable evidence मिलता है हॉर्स का इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, ठीक है। इंडियन सब कॉन्टिनेंट में हॉर्स का जो फर्स्ट एविडेंस है, ये क्या कहते हैं, अप्रॉक्स 1500 बीसी के बाद स्वाट वैली से मिलता है। जो अभी इंडस वैली का है वो डिबेटेबल है, उसको मानते नहीं है सारे के सारे लोग, प्रोबेबली वो हॉर्स है भी नहीं। ये बात सबको पता है कि हॉर्स का कोई खास रेलिवेंस नहीं था हड़प्पन सिविलाइजेशन में। इसको, इसको कमर्शियल पर्पस के लिए यूज करते थे, इसलिए सील्स को क्यों कमर्शियल पर्पस के लिए यूज करते थे? देखिए अभी जो प्रेजेंट डे ईरान है, हड़प्पा जब एग्जिस्ट करती थी तो प्रेजेंट डे ईरान में मेसोपोटामियम, मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन एग्जिस्ट करती थी। उस सिविलाइजेशन में ये सील मिली है, ये वाली सील्स मिलती हैं कई बार। तो this is evidence की कुछ तो ट्रेड होता था, मतलब वहां पे जाते थे, किसी प्रकार का लीगल कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है ये, आ, ये कुछ पोजीशन, कोई स्टेटस, ब्यूरोक्रेटिक स्टेटस डिस्क्राइब कर सकती है। मे बी ये कोई एविडेंस है कि भाई ऊपर लिख दिया कि किस आदमी ने ये बुल किसको दिया है, and this was an evidence of an exchange. Commercial purpose हो सकता था इन चीज़ों का। इन सील्स में जो सबसे इंटरेस्टिंग और फैसिनेटिंग सील है वो है पशुपति सील। ये वाली सील जो है इंडिया के पास है ये। क्यों? क्योंकि जितनी भी सील देखोगे तुम, इन सब में ना एनिमल सेंट्रल मोटिव है, एक एनिमल बना हुआ ऊपर कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। ये एक ऐसी सील है and there are very rare जिसके अंदर सेंट्रल जो एलिमेंट है which is a human figure.
That is new, that is very interesting. इसको कहा जाता है Pashupati seal, also called as Mahayogi seal, also called as proto Shiva seal. यानी कि प्रोटो शिवा का मतलब कि जो शिवा, जो गॉड की जो मिथोलॉजी है, ये कॉन्सेप्ट शायद यहाँ पे कहीं पे इसी से लिया। ये कोई प्रोटो जो ये योगिक पोज में बैठा हुआ है, it is that concept that's later on builds up into the god Shiva. It's unusual क्योंकि यहाँ पे ह्यूमन फिगर मेन और लार्जेस्ट एलिमेंट है, बाकी सब के अंदर एनिमल होता है। It is claimed to be the earliest depiction of the Hindu god Shiva. Also ये भी डिबेटेबल है, but, uh, seems a very logical thing. अभी सील को बहुत अच्छी तरह से देखोगे तो देखो एक आदमी बैठा हुआ है, ठीक है, uh, योगिक पोजीशन में बैठा हुआ है, एक लंबा सा बड़ा सा हेडगियर पहना हुआ है, देखो ये बड़ा सा, हम्म, उसके चारों तरफ एनिमल है, ये टाइगर है, एलिफेंट है, राइनोसोरस है और उसके बाद ये बफलो है, चार एनिमल। नीचे देखोगे तो किसी प्रकार का हिरन है, दो एंटीलोप नीचे दिए गए हैं, एंड then ऊपर किसी प्रकार की कोई कुछ नहीं, इंडस वैली सिविलाइजेशन के स्क्रिप्ट है जिसको हम वो नहीं कर पाए। This is the Pashupati seal, जो कि बहुत ही ज़्यादा, अ, इंफॉर्मेटिव है, स्टडी करते हैं आर्कियोलॉजिस्ट इसको, अ, हड़प्पा के बारे में। अब हमें पढ़ना है ब्रॉन्ज स्कल्पचर। वहां पर ब्रॉन्ज स्कल्पचर बनते थे, ठीक है, हड़प्पा के अंदर, और बनते कैसे थे? लॉस्ट वैक्स टेक्निक से। लॉस्ट वैक्स टेक्निक का ये मतलब नहीं है कि अलमारी में कोई चीज़ रखी हुई थी गुम हो गई है, ये, ये तो लॉस्ट वैक्स है तो सर अभी इसको हमें नहीं पता कैसे। ये इंटरेस्टिंग इसलिए है कि इसको एंशिएंट सिविलाइजेशंस यूज करती थी लॉस्ट वैक्स टेक्निक को दो तीन चार हजार साल पहले। उसके बाद बीच में हिस्ट्री के एक समय में इसको यूज नहीं किया गया फॉर थाउजेंड ईयर्स। फिर उसके बाद इसको दोबारा से आइडेंटिफाई किया गया मिड-, मिडल एजेस में। तो दिस बिकम्स वेरी इंटरेस्टिंग कि ये बीच का एक टाइम है हिस्ट्री का जहां पे इस टेक्निक के द्वारा स्कल्पचर्स नहीं बनाए जाते। So what exactly happened, how did we lost, वो बीच का टाइम कैसे लूज हो गया? एक बार टेक्नोलॉजी आ जाती तो लूज तो नहीं होती कभी भी कोई। इसको कहा जाता है सीरे पर्ड्यू। सिंपल सा तरीका है कि अगर आपको कोई मूर्ति बनानी है तो पहले उस मूर्ति का आप मोम, मोम का एक आकार बना लीजिए, ठीक है, उसका मोम से बना लीजिए उस पूरी की पूरी मूर्ति को। उस मूर्ति को मोम से बनाने के लिए बाद उसके चारों तरफ किसी प्रकार का खांचा लगा दो, ठीक है, काइंड ऑफ जैसे प्लास्टर ऑफ पेरिस से उस, अ, मूर्ति को चारों तरफ से भर दो, ठीक है, या मिट्टी से भर दो उसको पू-, मूर्ति को चारों तरफ से। आप गर्म कर दो और गर्म करके सारा का सारा जो मोम है वो वापस निकल जाएगा। तो बीच में उस मिट्टी के एक ऐसा खांचा रह जाएगा जो कि आपको बस सिंपल सा काम करना है कि मेटल को मेल्ट कर देना है और उसके अंदर डाल देना है, ऑटोमेटिकली आपका स्कल्पचर क्रिएट हो जाएगा। This sculpture was probably created in that manner from the lost wax technique, right? Lost wax technique मतलब कि पहले किसी ने मोम से बनाया, उसके बाद इसके ऊपर मिट्टी चढ़ा दी मोम के ऊपर, फिर गर्म करके वो मोम को बाहर निकाल दिया गया और ऊपर से फिर क्या कहते हैं, आ, मोल्टन मेटल इसके अंदर डाल दिया गया। And this is what becomes, it's a pre historic, 2300 से 1750 साल पहले अप्रॉक्सीमेटली 2000 मतलब ऑलमोस्ट 4300 ईयर्स पहले, 4300 साल पहले ये बनाया गया था। किसी आर्टिस्ट ने मोहनजोदारो में बैठ के उस दिन ये बना रहा था, उसने सोचा नहीं होगा कि 4000 साल पहले अगली कोई सोसाइटी आएगी and we'll actually figure it out. इसमें देखोगे कि तो इसने इस हाथ के अंदर अप्रॉक्सीमेटली 24-25 बैंगल पहनी हुई है, दूसरे वाले हाथ में सिर्फ 3 या 4 ही हैं, 3 या 4 है। एक नेकलेस पहना हुआ है कोई 3, उसके अंदर कुछ है 3 काइंड ऑफ डिजाइन। ये दो फोटो हैं, ये this is the second one, ठीक है, ये दोनों की दोनों मोहनजोदारो से मिली हैं। इस फोटो में, uh, the female is probably giving some offering. ऐसा नहीं है कि डांस कर रही है, बट इसको अब डांसिंग गर्ल ब्रॉन्ज स्कल्पचर कहा जाता है। ओके, उसी प्रकार से कालीबंगन नाम की जो जगह है वहां से ब्रॉन्ज का ये बुल का स्ट्रक्चर मिला है। हमें जैसे आइडेंटिफाई करना है कि कौन सी चीज कहां से मिलनी है, ठीक है। And this dancing girl is the world's oldest bronze sculpture in existence. सोच के देखो, उस दिन जब आदमी इसको बना रहा था उसका रैंडम काम चल रहा होगा and he had no imagination of the future. We had, we don't have any imagination from what was gonna happen after 200 years. And this artifact of that person, this creation of this person is now the world heritage of the world. Interesting. जब भी कोई काम करो इस तरीके से करो कि आज से 5000 साल पहले, 5000 साल बाद हो सकता है दोबारा से उसको कोई निकाल लेगा, उसको दोबारा से अप्रिशिएट करेंगे। So whatever you are trying to do, always try to do as if it is going to be a world culture, world heritage from here on. क्या कहते हैं, स्कल्पचर के अंदर लास्ट जो है हमारा है टेराकोटा का। टेराकोटा यानी कि कुछ ऐसी जो हमें वहां से मूर्तियां मिली हैं जो कि भुनी हुई मिट्टी से बनाई गई थी, ठीक है। तो सबसे पहले तो सील है और उसके बाद ब्रॉन्ज की बनाई गई है और उसके बाद ये बनाई गई है। अब इसमें देखो इंटरेस्टिंग है, यहाँ पे ना फिर भी देयर इज अ फिगर जो कि हम फीमेल फिगर इसके अंदर से देख सकते हैं, बट ये जो फिगर देखोगे ये ना बड़ी क्रूड फिगर्स हैं, they are all female figures, लेकिन ना बहुत ही क्रूडली बनाया गए हैं। ये इसका इंटरेस्टिंग कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर है कि ब्रॉन्ज फिगर के कंपेयर में बहुत कम मिली हैं and they are crude in shape and form, ठीक है। अब ये गुजरात कालीबंगन से कई जगहों से मिली हुई है। इसमें जो सबसे पॉपुलर है ये साइट है और ये कई जगहों से मिलती है और इस, एक, it's a collection of these terracotta, अ, मूर्तियां हैं, अ, जिनको मदर गॉडेस कहा जाता है। These are mother goddess figures जो कि बड़ी सारी सी इंडस साइट से मिलते हैं। इसका मतलब यह है कि उस सिविलाइजेशन में किसी ना किसी प्रकार की इसकी इंपॉर्टेंस रही होगी। अ, एक फीमेल को ये करती है, एक हेड गियर है एंड you know इस प्रकार से फोटो बनी हुई है जिसमें फेशियल फीचर्स जो हैं बहुत ही क्रूड बनाए गए हैं, मतलब it doesn't have a finesse. भाई मेटल से ज़्यादा आसान तो टेराकोटा को मैनिपुलेट करना है, लेकिन उसके बावजूद भी this was the, this was it they made. इसका पर्पस, अ, गेज करना बहुत मुश्किल है। Probably, probably it is assumed कि it was worship for the prosperity, क्योंकि जो मदर गॉडेस और या फर्टिलिटी जो कल्ट्स हैं ऑलमोस्ट हर एंशिएंट सिविलाइजेशन में फर्टिलिटी को या मदर गॉडेस को, ये बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट है, बहुत प्राइमल कॉन्सेप्ट है जिसको वर्शिप जरूर किया जा सकता था। तो this was the closest assumption जो कि ये यहाँ पर एग्जिस्ट करता है।
टेराकोटा की दो चीजें पॉपुलर हैं, एक तो मदर गॉडेस है एंड दूसरा this priest king sculpture. It is probably the most famous sculpture of the Indus Valley Civilization. इस समय पाकिस्तान के नेशनल म्यूजियम में है। इनकम्प्लीट है, शायद टूट गया है, प्रॉबेबली जब आर्टिस्ट उसको बना रहा था वो पूरा नहीं कर पाया था। अप्रॉक्सीमेटली 4000 साल पुराना मोहनजोदारो, अ, के लेट पीरियड में इसको असाइन किया जाता है कि उस समय बना था। अब प्रीस्ट किंग स्कल्पचर इसका नाम है, थोड़ा सा स्पेक्यूलेटिव है, वी रियली डोंट नो कि ये प्रीस्ट किंग था, इट वाज अ ब्यूरोक्रेट, या उस समय के लोगों का रह-, रहना पहनावा ही ऐसा था, या रिच, अ, लोग ऐसे करते थे, कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। बट हाँ, the name is called as the priest king. Okay, indeed actually में पाकिस्तान के जो मोहनजोदारो की साइट है वहां पे एक बड़ी सी मूर्ति लगाई गई है इसकी, और उसका नाम भी वहां पे उन्होंने प्रीस्ट किंग रख दिया है। ठीक है, तो एग्जैक्टली क्या इसका पर्पस था क्या नहीं था, but it is tremendously popular. And now hold on to this, and this is very important, and listen to it very carefully, क्योंकि this might actually change a lot of things about it. Okay, very carefully listen to it. Just, just give me 1 minute. We really have to see the uncanny similarity in these pictures, and we will need to, con-, because we have the evidence, in, we need to consider the possibility that Prime Minister Narendra Modi might be the traveler, time traveler from the Harappan civilization. This is the priest king of Harappa 4,000 years ago. And, uh, in all probability, it would not be a misnomer if you will call Prime Minister Narendra Modi as the priest king of modern India. Now, this is a speculative, this is speculation, this is an assumption that Modi, uh, ji could be the time traveler from past. But th-, and there is no way to prove it, to be honest. Uh, but there is no way to deny it either. And that is what is interesting to me right now. What do you have to say about it? Do mention it in the comments. Is Narendra Modi the time traveler from Harappan? For the people who didn't understand, this was a joke. मेरे नाम पे कॉन्स्पिरेसी थ्योरी मत चला देना, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा ये स्कल्पचर्स के बारे में डिस्कस करने के बाद देयर आर पॉटरीज। ओके, पॉटरी वहां से जो भी बर्तन मिलते हैं। अब यहाँ पे ये वर्ड याद रखना है, क्यों? क्योंकि ये मौर्य में भी आएगा, अलग-अलग सिविलाइजेशंस के अंदर अलग-अलग टाइम के अंदर अलग-अलग पॉटरी है, ठीक है। तो हड़प्पन सिविलाइजेशन की पॉटरी है जिसको कहा जाता है रेड एंड ब्लैक पॉटरी। क्यों? क्योंकि इसका जो बैकग्राउंड है वो रेड कलर का होता है और इसके ऊपर जो डिजाइन होते हैं वो ब्लैक कलर से होते हैं, रेड एंड ब्लैक पॉटरी। अभी जब मौर्यन एम्पायर करेंगे तो उसके अंदर दूसरे टाइप की पॉटरी है, तो पॉटरी से आइडेंटिफाई होती है कौन सी सिविलाइजेशन क्या कर रही है। तो ये बात को ध्यान रखना कि रेड कलर बैकग्राउंड को पेंट करने के लिए और उसके ऊपर ब्लैक पेंट से हम डिजाइन और फिगर ड्रॉ करते थे, और ऐसे प्रकार की पॉटरियां एक तो प्लेन है जिनको घर पे यूज करते हैं बर्तन वर्तन के लिए, पानी भरने के लिए यूज करते होंगे, and then there are probably some kind of a decorative purposes of these designer potteries, या फिर हो सकता है इनको भी करते होंगे, बट जो इलीट होंगे, जो रिच होंगे, वो इनको यूज़ करते होंगे। Not, uh, won't be able to find it, but this is what it is. दो तरीके की पॉटरी मिलती है। क्वेश्चन यही आएगा कि रेड एंड ब्लैक पॉटरी कौन सी सिविलाइजेशन में बिलोंग करती है। एंड इसके साथ साथ हम जानते हैं, हमने वहाँ से जो मिला तो वी नो कि they were wearing ornaments also. वहाँ के मतलब it was a urban civilization, advanced art and culture थी वहाँ पे। बोथ मेन और वुमेन जो थे ऑर्नामेंट्स पहना करते थे। गर्डल्स, इयररिंग्स और anklets were worn only by women. अब यहाँ पर जो हमें याद करना है वो ये है कि कार्नेलियन, एमेथाइस्ट, क्वार्ट्ज और स्टीएटाइट, इसके वो मोती, इसके वो नेकलेस वेकलेस बनाया करते थे और ये चीज़ें वहाँ पर अवेलेबल है। These four things, carnelian, amethyst और क्वार्ट्ज और स्टीएटाइट, ठीक है, इतने पॉपुलर थे कि देयर इज अ पॉसिबल कि चानहुदारो और लोथल में इनकी फैक्ट्री थी। लोथल दी लोथल जो कि एक ट्रेड टाउन है उनका, Chanhudaro the only city of Indus Valley civilization which does not have a citadel. वहां पर फैक्ट्री मतलब मोस्ट प्रोबेबली इंडस्ट्रियल टाउन्स थे, ट्रेड टाउन थे, पोर्ट टाउन थे, जहां पर बीड मेकिंग फैक्ट्री, मोतिया बना रहे हैं, इनके मेकअप का सामान बना रहे हैं, ऑर्नामेंट्स बना रहे हैं। और फैब्रिक कौन सा? कॉटन और wool. Silk obviously was invented by China, अभी तक हड़प्पन सिविलाइजेशन के समय तो उन्होंने किया भी नहीं है, तो वो हमारे पास नहीं, बट कॉटन और वूल की वहां पर एग्जिस्टेंस थी। And this is the all of the art and culture of the Harappa and the Mohenjodaro civilization. ये हमारा पर्पस है और इसी तरीके से हम करेंगे। Now a lot of you might be interested and probably want the PDF of these classes, ठीक है, वो पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिल जाएगा। आने वाली जो क्लासेस होंगी या कोई और अपडेट होगी तो उसकी जो नोटिफिकेशन है वो भी इसी के ऊपर आपको मिल सकती है, ठीक है, not an issue, so do join this Telegram channel. Now we will ensure, या हम कोशिश करेंगे कि हम आर्ट एंड कल्चर से हर एक टाइम के uh, इसी प्रकार से, जैसे आज हड़प्पा का किया है, and in the lecture number 2 will be doing the Mauryan art and architecture. और ऐसे करते करते Nitin Singhania को बेस बनाते हुए, NCERT के साथ सप्लीमेंट करते हुए, जितने भी यूपीएससी या दूसरे आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स हैं उनमें जो भी आर्ट एंड कल्चर का जो क्वेश्चन आएगा उसको कॉम्प्रिहेंसिवली इस सीरीज के द्वारा कंप्लीट कर सके। If you have any suggestions, if you like the class, do comment below this YouTube video and do give me the feedback about it. I will see you in the lecture number 2. We will discuss Mauryan art and architecture. Have a nice day.